का rate applicable होगा rare earth elements के लिए पहले ऐसा rule था कि अगर कोई rate applicable नहीं होता तो by default 12% का rate applicable हो जाएगा लेकिन आप government ने rate specified कर दिया है ये positive है, globally competitive royalty rate specified किया है और उसी के चलते ये बड़ा move इन सभी stocks में देखने को मिल रहा है झाल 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 आपरेशन आजय के तहट पहली चार्ज़ फ्लाइट से 212 भार्टी लोटेस मुदेश, फिल्हाल इस्राइल में हैं 18,000 फार्ट इस्राइल, हमास, तंघर्ष में अब तक 2800 से जावा लोगों की मौत, अमेरिकी विदेश मंदी, इंकिन दिमाल, अमेरिकी रक्षा स्चिप, लोईड ऑस्टिन, आज इस्राइल का दरें के तौरा, इस्राइल के संसुपने युनिटी सरकार के दीन हैं जो सम्मेलन की थीम है, एक पृत्वी, एक परिवार, एक भवश्यक के लिए संसुपने सम्मेलन के कप्तार केन विलिमसन की टीम में वापसी करदक्षन अफ्रीका रेयोस्पेला को 126 रन से दीकरारी शिकस सबसे पहले बात ऑपरेशन अजय की जिसके तहत इस्राइल के तेलवीव हवाई अड़े से दोसुबारा भाती नाकरिकों को लेकर पहली उड़ा दिल्ली हवाई अड़े पर उतरी केंजी मंत्री राजीव चदरशेखन ने अएपोर्ट पर नाकरिकों का स्वागत किया विदेश मंत्राले के मताबिक करीब 18,000 भारती इसराइल में रह रहे हैं जबकि 13 भारती फिलस्तीन के वेस्ट बैंक और 13,000 भारती गाजा में हैं ऑपरेशन अजय के तहथ फिल्हाल इसराइली क्षेतर से ही भारतीयों की निकासी में मदद की जा रहे हैं मंत्राले के मताबिक भारत ने ये अभ्यान उन भारतीयों की वापसी को उस विधाजनत बनाने के लिए शुरू किया है जो स्वदेश वापस आना चाहते हैं जी ट्वेंटी की भारत की अध्यक्षता के विशे के अंडूप नौवे पी ट्वेंटी शेखर सम्मेलन का विशे एक पृत्वी एक परिवार एक भवश्य के लिए संसत है समِّलन में जी ट्वेंटी देशों के अलावा दस अनने देश और अंतराश्च्रे संगठन भाग लेंगे पैन अफिरिकी संसत के अध्यक्ष पहली बार भारत में पी ट्वेंटी कारेकरम में भाग ले रहे हैं इस P20 शेखर समेलन के दौरान होने वाले विशेगत सत्र नम लिखे चार विश्यों पर केंद्रत होंगे सारवजनिक डिजिटल प्लाटफॉर्मों के माध्यम से लोगों के जीवन में बदला महिलाओं के नेद्रतवर में वेकास, STG में तेजी और सतत उजा बदला इन सत्रों में G20 सदस्यों और अधिती देशों को साथ लाकर संसत के स्प्रकार P20 के उदेश्यों को प्रभावी ढंग से आगे बढ़ा सकती है इस फिशे पर व्यापक विचार में मर्श होगा चुनाव आयोग मरिपूर और 36 कड में पहले चर्ण में होने वाले विधान सभाद चुनाव क्यादी सुषना आज जारी करेगा मिजरम की सभी 40 सीटों और 36 कड की 90 में से 20 सीटों पर 7 नवंबर को मतदान होगा इसे के साथ दोनों राजियों में आज से ना मंकन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी जो की 20 अक्टूबर तक जारी रहेगी इससे पहले चुनाव आयोग में 9 अक्टूबर को 5 राजियों की 689 विधान सभाद सीटों पर चुनाव की तारीखों का ऐलान किया था मिजरम में विधान सभाद चुनाव 7 नवंबर को होगा 36 कर में विधान सभाद चुनाव 7 नवंबर और 17 नवंबर को दो चड़ने में होगा सभी राजियों में मतगर्ना 3 दिसंबर को होगी मुजराम विधान सभा कारेकाल इस साल 17 दिसंबर को समाप्त हो रहा है वहाँ मीजो नाशनल फ्रंट सक्ता में है 36 कर्ड विधान सभा कारेकाल अगले साल जन्वरी में समाप्त हो रहा है आमादमी पार्टी ने गुरुवार डेरा 36 कर्ड विधान सभाद चुनाव के लिए अपने उमीदवारों की तीस फ्री सूची जारी करती है आमादमी पार्टी में 36 कर्ड में 11 उमीदवारों की खोशना की है जग्दलपूर से नरेंद रुभावानी को मिला है मौका इससे पहले 2018 के विधान सभाद चुनावों में आमादमी पार्टी में 36 कर्ड में 85 उमीदवार उतारे थे लेकिर उन में से सभी की जमानत सब्थ हो गई थी नबे सदस्य सदन के चुनावों में कॉंग्रिस की जीत हुई थी अनुमान से ज्यादा महंगाई बढ़ने से अमेरिकी बाजारों की चार दिनों की तेजी पर लगा ब्रेक डाउ में 170 अंकों की गिरावट नास्डेक और सन्पी 500 आदे से पॉन परसेंट तर गिर कर बन इशाए बाजारों में गिरावट गिफ्ट निफ्टी करीब 1,500 गिरकर 9,700 के पास हॉंग कॉंग और चिंग के बाजार भी कमजोर अमेरिका में स्टॉक बढ़ने के बाग जूद कच्छे तेल में आज फिर तेजी ब्रेंट कुरूड 86 डॉलर के उपर इस हफते 2% से जादा की तेजी के बाद सोने में स्थिरता कॉमिक्स पर 885 डॉलर के करीब कमजोर नतीजों से इंफोसिस का एडिया करीब 7% तूटा मैनेजमेंट ने गाइडेंस आरे 3% से घटा कर 1-5% किया वहीं HCA टेक के मिले जुले रहे नतीजे डॉलर आई और मार्जिन में बढ़त लिकिन FY24 गाइडेंस घटा कर 4-5% की बीच सितंबर तिमाही में इंजर वन के अच्छे नतीजे मुनाफ़ा 38% बढ़ा वहीं आनंद राठी की आए में 34% का उच्छाल लेकिन मार्जिन पर दबाव निफ्टी में HDFC Life के नतीजे आज कैश मार्केट में टाटा स्टील, टाटा स्टील लॉंग्स, होम डिस्टिलरीज और डे नेटवर्क्स के नतीजे आएंगे आज टाक्टर रेडीज को USFDA से जटका, हैदराबार बायोलोजिक्स प्लान के लिए फॉर्म 483 के साथ 9 अपतियां जारी तीन महीने के निश्वे स्टर पर महिंगाई दर सितंबर में रीटेल महिंगाई दर 6.83% से घटकर 5.02% वहीं 14 महीने के उपीस तर पर आई आई पी ग्रोथ सितंबर में बढ़कर 10% के पार इसराइल से ओपरेशन अजय की शुरुआद दो सो बारा भारतियों को लेकर पहली फ्लाइट दिल्ली पहुची वहीं हमास पर इसराइल के हमले जारी युद्धुपर संयुक तराश्ट्र सेक्योरिटी कांसिल की आज बैठर शरिवार को भारत पाकिस्तान के बीच होने वाले मैट से पहरे आज दिमभर देखिए क्रिकेट और शेर बाजार पर सबसे बड़ी कवरेज ग्यारा बज़े देखिए चार्ट बोले मौका मौका सारे बारा बज़े देखिए सेंचरी शेर सौ से कम और दिमभर स्बदीश के आंकर बताएंगे बाजार में कहां कहां लग रहा है है सिक्से यह है मिटकेप कर्टिखिरी का शेर और अगला शेर भी आपका मिटकेप मसाला से ही वह हमारा शोग है और वड़ी हरानी की बात है कि मिटकेप मसाला mij啊 । में और मौनिट के साथ मिटकेप मसालाब मनीशी निए ठीक और जैसरी आप पहता बात के सिए मौनिक सिए मौनितर मैं मोनिश साड़े भ Een bad boyelf一 तो कों से हमने का कि मनीश मोमेंटम और एक साथ आपको दिखेंगे एक इशो के अंदर चलते हो दिखेंगे शेयर था आठ परसेंट अब सरकेट लग़िया बीस परसेंट का नमस्कार स्वादर आपका एटी नाउ स्वादेश पर मैं हूँ आपके साथ पूजातर पार्थी और आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग स्वादेश और कल भारत पाकिस्तान का मैच होगा जसका की सभी को इंतिजार है सभी बहुत एकसाइटेड है और इस बीच एटी ना मैच से जुड़ा फ्लेवर आपको एटी नाउ स्वादेश के प्रोग्रामिं में भी दिखेगा तो आज 11 बजे हमाई साथ जुडिये और इसमें हम आपके लिए खास शो लेकर राएंगे चाट बोले मौका मौका और 12 बजे भी एक स्पेशल शो हम आपके लेकर राएंगे सेंचुरी शेर 100 से कम और दिंबर स्वादेश के आपको बताएंगे कहां कहां कमाई के मौके नजर आ रहे हैं तो आज दिंबर वर्ड कप का फ्लेवर इटी नाउ स्वादेश पर बना रहेगा तो इस पर हम आपके आपको और भी जानकारी देंगे लेकिन चली अब शो के शुरुआत करते हैं और नजर डालेंगे सबसे पहले एशिया बाजार उपर एशिया बाजारों के शुरुआत है वो इस पर थोड़ी कमजोर नजर आ रहे हैं हाला कि गिफ्ट निफ्टी अभी हरे निशान में है 19,690 के असपास गिफ्ट निफ्टी दिखाई दे रहे हैं लेकिन बाकिस अभी इंडास लाल निशान में कारोबार कर रहे हैं हॉक्ग्के बाजार 300 अंक करीब ने ने ज피 जापान के बाजार करीब 80 अंक ने चे और चिंग के बाजार 22 अंकों की कमजोरी दिखा रहे हैं गिफ्ट निफ्टी अगर देखेंगे तो यहाँ पर भी हलकी वीकनेस देखने को मिल रही है इस वक्त तो इससे सपार्ट कारोबार हो रहा है गिफ्ट निफ्टी में लेकिन अन्य ग्लोबल बाजारों से किस तरह के संकेत है यह भी समझ लेते हैं क्योंकि कल हमने देखा कि अमेरिकी बाजारों में कमजोरी थी और लगाता चार दिनों की जो तेजी थी वहाँ पर ब्रेक लगा अब इसके पीछे की वज़ा क्या थी किस तरीके के आकड़े आए हैं जिसके वज़े से हमने यह दबाद देखा कल अमेरिकी बाजारों में और बाके दुनिया भर के लेते हैं हमारे साथ विश्मोहन जोड़ चुके हैं पूरा अपडेट लेकर विश्मोहन गुड मॉर्निंग बताइए गुड मॉर्निंग पूजा आज काफी कमजोर संकेत दिख रहे जैसा पर शाही बाजार गिफनिटी की बात कर रही थी अगर युएस मार्केट में कल च बहुत जादा अनुवान से बहुत जादा नहीं बढ़े लेकिन चिंता इस बात की है जो इस टिकनेस दिख रही है जो जिद्धीपन दिख रहा है महंगाई में आप आप नौ परसंट के बास तो तेजी से आप आगा है पांच परसंट के नीचे उसके बास से जिस लेबल भी जो बास चिंता है का हो सकता है कि रुक कहीं सकत नहीं जाये इसलिए बाजार चिंतित है हलागि अग्ली बैठक अब 31 अक्टूबर और और एक नॉंबर को होगी वहाँ पर बाजार अब तक यहीं अनुवान लगा कर चल रहा है कि वहाँ पर दरे इस्तिर रहेंगी आप यह focus जो अमेरिकी बाजारों का होगा वो shift होगा अमेरिकी बाजारों का focus अभी आसफे होगा तिमाही नतीजों पर और कई बड़ी कंपणियों के नतीजे आज भी वहां पर आने वाले हैं जिसमें City Bank से लेके Wells Fargo, BlackRock जैसी कंपनियों के नतीज़ा जोहाँ पर आने बाले हैं। एउरप के बाजारों की बात करें। UK की economy की जो अगस्त महीने की ग्रोथ थी वो सिफ 0.2% की ग्रोथ थी। European Central Bank के जो मिनट जारी हुए उसमें महेंगाई को लेकर वो कापी चिंतित दिख रहे हैं। ग्रोथ को लेकर चिंतित है। लेकिन जो ECP के जो European Central Bank के कई अधिकारी है। उन्होंने यह साफ संकेत दिये हैं कि दरे अब पीक के लेवल पे है। बहुत जादा यहां पर बढ़ने की अब संभावना यहां से बहुत ही कम दिख रही है। तो यह एक अच्छी बात है। लेकिन आज और पूरा फोकस अब आगे यही रहने वाला है कि नतीजे कैसे रहेंगे। और क्योंकि नतीजों का सीजन सुरू हो चुका है तो इंडिवीजियल स्टॉक्स और इस इसाफ से बाजार चलेंगे चाहिए घरेलु बाजार हो या अमेर की बाजार हो। अब बात कर लेते हैं अन्य संकेतों की तो कल यूएस टेनियर बॉंड इल की बात करें तो महंगाई बढ़ने जो अंगना से जादा आने की वज़ए से टेनियर बॉंड इल में भी तेजी दिखी थी। कच्चा तेल यूएस में स्टॉक क्रूड के बढ़े थे उसके बाफ़ूद कच्चे तेल में वापस से तेजी दिख रही है कल हलकी है कल जो तेजी आई वो हलकी वहाँ पर मुनाफ़ा बसुली जरूर ही लेकिन वापस से आज तेजी दिख रही है सारी 86 डॉलर के आस पास है हला कि गोल्ड में स्थीरता है अच्छी तेजी के बाद सवा 2% ही सब्ते चलने के बाद लेकिन एक्यूटी मांकेट के लिए आज से अगर आज देखे तो कापी कमजोर ही संकेत दिख रहे हैं पूजा कमजोर संकेत हैं महंगाए के आखडो ने मूड खराब किया अनुमान से जादा महंगाए के आखड़े आए जिसके बाद अब साल अंतर ब्यास दरों में 0.25% की जो बढ़त है उसकी गुंजाईश अब बढ़ते हुए नजर आ रही है इस वज़े से हमने दबाब देखा य भारत में भी हम देख रहे हैं और US मार्केट में भी किकर के एहम कुछ नतीजे आएंगे उसका भी असर बाजार पर आगे बना रहेगा बाबत अशुक्या विश्मो नाम का ये साधी जानकारी देने के लिए चली अब आगे बढ़ेंगे और बात कर लेते हैं FIs और DIs के आ पास-पास की लेकिन आज फिर से 1862 क्रोर की बिकवाली का अंक्रा नजर आ रहा है FIs के तरफ से तो यहां पर सेलिंग प्रेशर लगाता रहावी है DIs की बात करें तो कैश मार्केट में 1532 क्रोर की खरदारी की अंक्रा है इंडेक्स फ्यूचर में 252 क्रोर की खरदारी है और इंडेक्स ऑप्शन में करीब-करीब 30,000 क्रोर की बिकवाली देखने को मिले है क्योंकि कल एक्सपारी भी थी उसके चलते भी यह एक आंक रहा है यहां पर इस वक्त बड़ी बिकवाली का नजर आ रहा है तो यह तो हैं F.I.S. और D.I.S. के आंक्रे और यहां से भी संकेत हलके कमजोरी के ही दिखाई दे रहे हैं क्योंकि F.I.S. के तरह से लगाता से लिंग प्रेशर बना हुआ है लेकिन अब इन तमाम संकेतों को देखते हुए आज निफ्टी और बैंक निफ्टी के F.N.O. डेटा क्या कह रहे है और कहां से सपोर्ट और रेजिस्टेंस मिल रहा है यह सब समझ लेते हैं हमाई साथ इंपी कारा जूचुके हैं फोन लाइन पर इंपी गुड मॉर्निंग बताइए गुड मॉर्निंग पूजा लिखे मार्केट अभी एक निदर रेंज है हमने कल भी आपको गाता जब साड़े आठ सो पार भी होगा तब तक वहाँ मुश्किल रहेगा निफ्टी अभी भी साड़े आठ सो अरे आठ सो भी इस्टागल कर रहा है कल भी इसमें दो बार अटेंप्ट लिया एक और ओपनिंग बहुड में लेकिन दोनु बार इसके अटेंप्ट फेल हो गई आज तिपिकली थोड़ी आई-टी कंपनी का असर आएगा आज यूएस का असर मी होगा आज को इकूड का असर मी होगा डावर इडे का असर मी होगा आज तिपिकली इफोसिस प्लस टीस का कॉम्ब अजर होगा कल भी देखिए आई-टी कंपनी स्रें आइ-टी मार्केट का थोड़े मोरत के रखा तो जब भी आईटी नहीं चलेगा तो इस दिन एफाइस का नंबर में इसना ठीक नहीं आएगा तो कल ऑप्शन का डाटा भी माइनस का आया तरीम रप्तिस दार क्रोड़ पे का सबस्का और साथी कैश का डाटा भी माइनस है तो मांगें चलेनना रेंज हैं। अभी मांगें प्यत्यव के घ। पर को ऑप तरफिस के नंबर को इसला रेंज में अग्रणा के होगा अगर आपको लग रहा है कि मैं 500-500-600 पर लेकि मैं 500-600 पर लेकि मैं 500-600 पर अमाल कार गया, इस गुड़ है नब, इतना ही मिलेगा इससे में डाइसिस, इससे बढ़ा चाला भी नहीं मिल रहेगी, लेकिन फिर भी डाटा इस तरह का बनावे कि अगर आप थोड़ा भी कि अगर एंगल आप अगर आफ लेकि अग्तिंव एंगं तक आपंडाया में 25-20 बिन तक रखंगे जिस तर से डाटा पहन आउत हो रहा है, तो अविध ही पॉजिव ही है, नहीं तो इसमें बड़े बड़े आनक्रें और नेकितिव अने के पाद कई भागी कि तो प्राक त पर आपके लिए सपोर्ट है उनिस पांसो का उनिस छेसो अला एरिया सपोर्ट एरिया है जो हमने पहले है आपको नोटिस करवाय हुआ है सारे आर्ट्स का रिस्टेंस और बड़ी पुश्ट सारे आर्ट्स से पहले नहीं लेना अब थोड़ा रुप जाना आज करना चाहिए को कि बंडें को फिर से गाप ऑग डाउन होने के चांसित लगते हैं बैंक निफ्टी के इंपॉर्टन यह है कि बैंक निफ्टी के अंदर कलम कर बहुत और शॉट कवरिंग आती है देखी कर निफ्टी के मुकाबले बैंक निफ्टी ज्यादा ठीक था है तो कि नेक्स मैनेजमेंट का पार्ट होता है अगर आप आईटी को भीक करेंगे तो बैंक को सपोर्ट ऑटमाटिकली मिल जाता है और हच्टी एसमिस में बड़ा कंटेंटर साथ इसके हो सकता है प्षूब आज तो बैंकिंग का अपना रोल रहे बैंक निफ्टी को बचाने में बैंक निफ्टी का रोल अहम हो सकता है चवालिज़ज़ार थीज़़ज़ार एक आहम सपोर्ट है यह ब्रेक नहीं होना चाहिए आप्शन्स यहां पर भी अवाइट करनी चाहिए जो पुजिशन्स ले रखे हैं पहले उसको समभा लिए नई पुजिशन्स लेने की खास को जल्दी नहीं करनी चाहिए स्टॉक स्टॉक स्पेसिफिक काम कर सकते हैं कल्बे आपने देखा इंडाइटी देखा हुगा तो आप इसे दरे के रणनीती ही रखे हैं आज भी स्टॉक स्पेसिफिक रणनीती ही रखें बहुत बहुत शुक्री आडिम्पी आपका ये पूरा अपडेट देने के लिए तो कल भी हम देख रहे थे कि IT स्टॉक्स बढ़ने नहीं दे रहे थे बाजार को और आज भी ऐसे कुछ देखने को मिलेगा इंफोसिस, HCR Tech के नतीजे आया निराश किया उनके नतीजों ने भी इसके चलते हम देख रहे हैं इंफोसिस का ADR करीब 7% तूटा तो ये भी आज बाजार को बहुत बढ़ने नहीं देगा हाँ बैंक निफ्टी से सपोर्ट आ सकता है तो इन सब के बीच इंडेक्स में ट्रेड ना करके स्टॉक स्पेसिफिक रंडीती ही अपना के चलिए ये सला है आपके लिए बाजार पर अचलिए अब बाजार में और कहा नज़र रखनी है कि इस स्टॉक्स पर ट्रेड करना है ये भी बाज समझ लेते हैं हमारे साथ आधित्य अगरवाल अजूड चुके है फोन लाइंपर आधित्य थैंकि सोमच हीटीना उस्वदेश को समय देने के लिए कैसे ट्रेड करें आज मार्केट में और स्टॉक स्पेसिफिक रगनीती के अपना है अब मार्केट तोड़ा ओर बाट हो रखा था इंडिकेशन हमें कली आ रहा था कि मार्केट में एक फोड़ी प्रॉटि बॉकिंग आ सकती है अज एक बड़ा गैपडाउन देखने मिल रहा हमें और वो जो गैप एलिया था पूजा कहिनक है वो कवर हो ता वह दिखेगा आज हमको तो नीचे के तरफ उननिस शेसो पचास उननिस शेसो बहुत ही इंपोर्टन सपोट रहेंगे आज के गैप डाउन के बाद अगर यह सपोच कोल करते हैं और फिर्स आप अगर यह ब्रेक नहीं होता है तो फिर हमें फ्रेश शॉक कावरिंग देखते हैं मार्केट में आते हुए और उपर के तरफ वापस एक बार इंडेक्स उननिस जार आट्सो के तरफ जाने की कोशिश करेगा तो वहाँ पर एक लांग ट्रेड हम ले सकते हैं गाप डाउन होने के बाद मुझे बहुत जादा मार्केट में वीक्निस नहीं आते हुए दिख रही है एक रेंज अभी व पांसो पांसो कचाशका और पिर बैंक स्टी में अगर हमें एक अच्छी कासी गाप डाउन ओपन देखने मिलती है चावाल इजा चार्सो का इस बहुत अच्छा सपोर्ट है अगर वो फोल करता है बैंक से तो एक बार वापस के वहाँ पर भी लांग टेले लेने कर देख स उसी के सामने अगर हम स्टॉक से सिख देखे तो फापी अक्टिविटी है फुजा तो इसके दो बाई ट्रेड सजिस्ट करना चाहूँगा तो रासा कॉश्यस रहना चाहिए लेकिन मार्केश में मुमेंटम अभी बना हुआ है पहला ट्रेडरे का स्टॉक एक अच्छा का स पहला चाहिए तो जी में खरीडारी करें टागेटरेगा 286 का स्टॉप्लस लगाए 250 थांक्यो अधिया यह रैनीती सुझाने के लिए तो मार्केट के लिए उनने से जार पांसो से उनने से जार आट सो यह एक रेंज है इस रेंज को आप ले कर सकते हैं अगर नीची खुल थोड़ा बाजार 2600 के पास तब आप लॉंग करके चलिए तो इस रेंज को आप ले कर सकते हैं तो यह ट्रेड करिए अधरवाइस छोड़ दीजिए स्टॉक स्पेसिफिक आइडियाज हम आपको दे रहे हैं Zee Entertainment, Max Financial Services यह अच्छा लग रहा है ट्रेड के लिए आगे कुछ पूजा तो सबसे पहले अफकोस दो बड़े दिगज नंबर्स हैं वह इंफरसिस और दूसरा है आपका HCL Tech अभी यह दोनों जो है TCS रिजल्स के बाद जो है अफकोस TCS के रिजल्स भी थोड़े वी देखने मिले थे बर यहां पर जो हमने देखा है कि जो CC ग्रोथ है जो आए है overall तो दोनों companies के numbers mix देखने मिलें लेकिन जो सबसे important बात होती है वह होती है guidance cut इसका मतलब आगे जाते हो जो demand है वह थोड़ी कम हो रही है ग्लोबल जो discretionary spend हो रही है उसमें भी गिरावट देखने मिल रहा है तो important बात में बता दो कि Infosys की तो overall जो है आप कह सकते है numbers देखे तो वह almost mixed है लेकिन जो commentary आई है जहां पर revenue guidance घटा आया पहले जो था 1-3% तक तक ता अब जो आपर आइंड of guidance को घटा दिया है 1 to 1 2.5% क जो है management का कहना है कि वह hiring नहीं करने वाले campuses यह बहुत बड़ा important point है और HCL Tech के बारे बात करें तो यहां पर भी cut in guidance आया अगर देखे तो overall numbers तो जो जो थे revenue in-line थी और पाट और margins में तो एक improvement भी आया था estimate को बीट किया था लेकिन FI24 का revenue guidance है उसको जो है अभी cut कर दिया पहल globally तो वहां पर भी 6.5% का गिरावर देखने मिला है तो इन stocks पर जए negative reaction देखने मिल सकता है वहीं अगर बात करें broking related stocks के तो बहुत शांदा performance आये angel 1 के strong numbers आये QQ numbers पे उनके operational आकडे भी बहुत strong आये वहीं अगर आनंद राठी के बात करें तो largely in-line set of numbers आये QQ basis पे लेकिन साल 2024 के लिए जो है 224 से बढ़ा के 720 करोड करते है तो यह बहुत बड़ा guidance इंक्रीज किया गया तो एक साइड आई टी में pressure देखने मिलेगा दूसरे साइड ब्रोकिंग related stocks में जो है बहुत अच्छी तेजी देखने मिल सकती है ओके तो यह हैं कुछ एहम नतीजे जिस पर की हम आगे चर्चा करेंगे और इन पर action देखने को मिल सकता है लेकिं शर्द इसके अलावा खबरों वाले shares कौन कौन से है जी बिलकुल फार्मा स्पेस से दिगज प्लेयर्स डॉक्टर रेडी इसको 9 observations from 483 वाले USFDA आये हैं उन पार्टनर्स को जो है अल्मुस्ट हजार कवर्ड की ऊपर के डील से अक्वायर किया है लुपिन को एक अप्रूवल आया USFDA द्वारा जहां पो कैल्शियम रिलेटेड ओरल सलूशन टाबलेट्स की जो है से लिंग कर सकते हैं अबलान टैक भी ज़रूर फोकस में रखेगा तो इसको 99 रुपीज में रखा गया है 99 रुपे में तो यहां पर हमने सब चेक किया तो पता चला कि सब अल्मुस्ट बुकिंग हो चुकी है मेट्रो सिटीज में तो बहुत एक इंट्रेस्टिंग चीज है जिसमें आप देखें जरूर स्टर्लिंग विलसन रिनेवल एनज की वो कैंसल हो गई है हाली में दो दिन पहले उन्होंने जो है अपनी डेट रिपेमेंट में भी जो है डिफॉल्ट थोड़े सी की जहां पर पेमेंट पूरी तरह नहीं गई थी सेप्टमबर के महिने में 361 के बात करें तो नौजस बैंक ने स्टेक लिया है और जे कुमार इंफरा यहां पर प्रशान जैन के 3P इंडिया एक्विटी फंड ने नई इंट्री आई है 1.42 परसें स्टेक की और वहीं सेंटर में इलेक्ट्रोनिक्स में भी उन्होंने अपना स्टेक बढ़ाया है इसका इंपार्ट भी आगे हम देखेंगे इंतरमान स्टॉक्स पर बहुत बहुता शुक्री आपका चली अब आगे बढ़ेंगे कुक्ली बात कर लेते हैं ब्रोकरिज रिपोर्ट की इन नतीजों पर और ख़बरों पर डेसा ही रिपोर्ट भी आ रही है वामाक्षी हमें जी बिल्कुल शुरुआत करते हैं हम HCL Tech के साथ हम देख रहे हैं कि काफी सारे ब्रोकरिज रिपोर्ट रहे हैं उनके नतीजों के बाद ब्रोकरिज कह रहे हैं कि जो गाइडेंस काट कंपनी ने रिपोर्ट किया है वो एक्सपेक्टेड लाइन्स पर था मगर जो अनेक्स है 1070 के टागर प्राइस के साथ इसके अलावा आप फोकुस करेंगे हम इन्फोसिस पर कंपनी की जो फट्वेंटीफोर की जो गाइडेंस काट है यह एक नेगेटिव है मगर ओवराल फट्वेंटीफोर्ट का जो आउट्लुक है यहां पर कोई भी चेंड नहीं नजर आ र आ रही है और जेबी मॉगन और बैंक ओफ अमेरिका ने अपनी न्यूच्रल की राय को बढ़करा रखा है इसके अलावा हम फोकुस करेंगे एन्मदीसी पर नुवामा की तरफ से रपोर्ट आ रही है उनका खेना है कि कंपनी अच्छे पोजिशन में है बढ़ते डिमांड को केटर करने के लिए from global prices के चलते company का फाइदा हो सकता है overall उन्होंने अपने FI 24 और 25 के इबदा अनुमान को 23% और 20% से बढ़ाया है प्रैक्टर दिन कर रहे है higher prices और volume और रसी के चलते न्मदीसी पर मुवामा ने अपनी खरेदारी की राय को बढ़करा रखा टागर प्र प्रिक्वाली की राय दी है और न्म्दीस पर खरेदारी की राय दी है इनका कहना है कि कोल इंडिया प्रोड़क्षन राय मगर और अल्रेडी ओवर सप्लाइड ग्लोगल कोल मार्केट है इसके चलते ए उउक्षिन प्राइस में further reduction expected है और आयन और जो है वो शॉर्ट सप्ल सब्सक्राइब के लिए तो ओल इन सारे पॉजिटिव फाक्टर्स के चलते एकुर इसने किम्स पर लॉंग की राय के साथ कबरेज चुरू किया है टागर प्राइस 2,293 रुपीज के साथ ओके रहें कि वामाक्षी यह सारे अब्रेट के लिए चलिए छोटे से ब्रेक के लिए हमें आप पर रुकेंगे और ब्रेक के बाद स्टॉक्स पर शर्शा जाए रहें कि कर दो दो झाल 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 प्रिके बाद आपका स्वागत है और चलिए बहा क्विक्ली आपको कॉमोडिटी मार्केट का भी अपडेट दे रेते हैं अनुज गुपता से हमारी बात हुई थी जिन्होंने अपनी कुछ रनीती भेजिए उनसे संपर्ख नियुपाई लेकिन के कॉल्स हम फटा फटे लेते हैं पहले तो गोल्ड में उन्होंने खरदारी करने की राय दिया है डिसेंबर फ्यूचर्स 57-700 के लेवल्ड के लिए स्टॉप लॉस होगा 57-450 का टारगेट होगा 58-200 का गोल्ड में निशल सरों पर खरदारी करने की यह सला दे रहा है कच्छे तेर में बिखवाली करने की राय है 6780 के लक्षे के लिए स्टॉप लॉस होगा 7,120 का और कॉपर में भी बिखवाली के ही राय है की तरफ से 695 के लक्षी के लिए स्टॉप रॉस होगा 711 रा तो गोल में तीजी की राय वहीं उसके सामने कुरूड और कॉपर में बिखवाली की राय अनुच सुझा रहे हैं चले फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुकेंगे आपर और ब् कि मुपर चारा ब्ली ठाइब कोुपर प्रियंग लिए और कामात्यों कि राय अनुछ सक्षी कि वे जाड़ सेंवादा प्रियंगे इतना ही मुपर के लिए वे अनुछ से वे वी प्याय अनुट से लिए ब्लीज़ में रहें ड़णावार प्र तू प्र चाराफ़ झाल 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 यह झाल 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 कर दिए स्टॉक में भाव के असपास आया था दोसुं पास ए तॉर्ट को अधिन जब से यह बंऄ जह अगाए उसके बाद अगर भर चैनल लिए खाई भाव जा जाने कपर अगल तो में अगर आधि ने कहीं अगर आ चामफ यह तो अधिन आधिन अगर आधिन आधिन अगर जो नाइ भी जो बैट कर रहा है कि बर्मन साब जो है कि उनकी लेने के बाद कुछ परवर्तना चुका है। चार्च्ट शब्रेयर के बाद आशके भाद आप यह ख़वर आई है। संतोवज से रेलिगयर के चार्च पर तब मिडियम तरफी जी आप अधियो मामला है? जी है जी हमने रैली गेर में बहुत ही अच्छी रैली देखी थी 280 रूपी तक इस्टॉक गया था फिर वहां से करेक्ट हुआ पर अभी जिस जंक्टेर पर बैठा है वो क्रिटिकल डिमांड जो होने और इसी बीच में कांसुलडेट किया था तो मुझे लगता है इस करेंट लेवल पर फिर से एंट्रे के लिए फेवरेबल है आप यहां से खरीदारी कर सकते हो आपके लिए स्टॉपलो से अगा 223 रूपीज का और अगर यहां से बांस बेक करता तो फिर से हमको 275-280 रूप सकते हैं mmtc में से एक है एक और कंपनी है जो mmtc के साथ कल चली हो था क्यूपीड लिमिटेड कल का वॉल्यूम और कल का प्राइस एक्शन बहुत जोरदार था और कई सालों बाद इंफ्रैक्टा सा देखा गया है mmtc पर सरक्ट लगा शाद क्यूपीड पर भी सरक्ट लग कल काफी अच्छे एक फ्लैट प्रेटन आपर ब्रेक आउट देखने को मिला हमको आपने बिल्कुल सब्सक्राइब इस परसेंट सरक्ट की आसपर सी पहन दोके लिया है तो मुझे इसा लगता है कि इसमें जो तेजी बनी थी बिल्कुल बरकरा रह सकती और आज के डीप मे पारवा नजर जा रही है वह है ओस्वा लेकर कैश के शेर इसलिए पूछा रहा हूं को कि कई बार कुछ कैश के शेर्स भी ध्यान रखना चाहिए विद्भी आपके इंडिस्टिंग के साब से शुरुवात होते हैं नजर आ रही है मुझे हुआ है नहीं आए बस वह तो चार्स पर जो चीज देख रही है अजय वही बस हम सामने रख रहे हैं अगे अपर कुछ इचे में अब हमारे नहीं सारे बैठें के आप की विलकूल ही बात है इंटरश्टिंग है फ्याज आ आटे ही पुरी लिस्च जरे आपकी फ्रेडे स् कि आजाती बहार दीरे दीरे नहीं है यह ऐसा कुछ निया आप तो जोंद सी कनेक्शन जोड़े ऐसा कुछ नहीं है इसमें एक काम में तर्थ एक शेमर में आप पुछ लेता हूँ जो मेरी लिस्से आप किल्कुल कनेक्ट नी करेंगे वह है और स्वाल एगरो यह आप लिस्स स्टॉक में एक रिजिस्टंस से 37.3 के आसपास वह अगर क्रॉस करता है तो स्टॉक में मुमिंटम बन सकता है स्टॉक शार्प 44-45 तक की लेवल दिखा सकता है तो कोई अग्रिस्वी ट्रेडर से यहां से बैट लेना चाहता है तो 33 के स्टॉक लों से खरिदारी कर सकता है आए सीधा चलते होने के पास कंपनी गवर्मेंट PSU है और इसका फोकस प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, कंस्ट्रक्शन और रेलवे, इलेक्ट्रिफिकेशन, आटोमेशन, एडवांस्मेंट और जब तक रेलवे मिनिस्टर मिस्टर अश्वीनी वैशनो है जो की एक बीटेक है या एक साईयस आफिसर रहे ह है जो कि एक 175 का टार्गेट देता है तो यह slow and steady mover रहेगा इरकॉन में 73% government holding है, 6% institutional holding है तो इसका free float काफी कम है, कोई भी order book में अप्तिक आता है तो एक बड़ा upside possible है, 4-5% generous dividend payout है तो यह भी एक बहुत soothing factor रहेगा, इरकॉन एक portfolio stock रहना चाहिए एक साल के अवधी के लिए, conservative target 30% on the fundamental side, मुनाफे के इसमें fundamental side पर हमारा दूसरा stock रहेगा Tata consumer products, Tata group company है, तो corporate governance काफी अच्छा है, Mr. Sunil Dissouza, जो की managing director CEO है, Tata consumer के, उनका बहुत अच्छा track record रहा है, वालपूल में, जहांपर उन्होंने turn around किया है, तो इसमें हमें लगता है, 1150 का लक्ष रहेगा, और एक स साइड है, एक global listing, ADR या GDR जिसे कहते है, global depository receipts, वो भी possible है Tata consumer में, क्योंकि Tata consumer का बहुत बड़ा key business, USA, North America, Canada, in zone मार है, तो एक global listing possible है, Tata consumer stocks, 892 पर बाय करके, 1150 के target के लिए, एक साल के अवधी के लिए ले सकते है, management uptick, overall global player and FMCG is doing well, so Tata consumer could be one stock in your core portfolio for a one year time horizon, thank you. हमां के पास में जाना चाहूंगा, हमां एक stock को नजर जा रही है, दो कारों के लिए से, एक तो जो player उनमें आये है, और जो nature of the company है, और जो कारोबार है इनका, वो है Jay Kumar Infra, Mumbai-based player है, आप तो काफी time से इस company हो देख रहे है, उसका stock लिके data साब, एक बहुत ही शामदार और बहुत होनार fund manager, बहुत पुराने अनुभवी ने, की fund में इस company के अंदर stock में माल लिया है, वो है 3P, आपको बता दू, 3P वही है, जो प्रशायम जैन जी ने अपनी company का start किया, 3P India equity ने 10% stake इसमें खरी है या कोई और infra stock? काफी अच्छा है और अभी recently कुछ बहुत बड़ा तो जो एक order मिला है, इसमें land related story भी है, की लगब 4,000-4,000 एकर की land है, जो बहुत बड़ा benefit in terms of unlocking value मिल सकता है, खुरा से low quality stock है, the management quality और the debt and all, वो सब concerns है, बट typically in the bull market, इस तरह के mid cap infra companies में थोड़ा बहुत इंट्रेस्स आ सकता है, तो मुझे लगता है कि ज़रूर एक बार चाहिंज, तो ये तो बात हो गई, जे कुमार इंफ्रा पर एक और stock का, एक हिस्सा है stock का, और मैं एक particular stock discuss करना चाहूंगा, और वो है grassim, कल अपने दिखा होगा, बजार खराब नहीं था कल, डेज एंट, नो में बंदुवात हुआ, रेजिस्स आ के rebound किया, कई हिस्से मजार के बहुत वाइबरन ट्रेड हो रहा है, सिमेंट पे आप नजर बला के रखिए, मैं आप बार बार बता रहा हूँ, एक सांगी, जहां अदानी की ओने शिप हाई हो गई है, और ये एक वहिकल हो जाएगा, ग्रोथ का, और दूसरा grassim, grassim में एक फंडेजि काई है, तो क्या level देखने चाहिए, या options के साबसे खेले जाए इसको, क्योंकि इसका lot size के साबसे की 2000 पे का भाव है, बहुत पैसा ब्लॉक हो जाता है, तो क्या options खेले, जी बिल्कुल grassim ने एक बहुत ही strong breakout पेश करा था दो तीन हपते पहले 1900 पे, और गए तीन दिन में का अभी जहाँ पे कल close हुआ था 2000-2002, यहाँ पे आपका एक call resistance का एक थोड़ा सा rope-tok है, काफी call selling के position है यहाँ पे, तो शायद अगर आज का दिन हो या Monday तक आप देखे, तो थोड़ा यहाँ पे रुखने की गुंजाईश है, बिल्कुल buy करके चलना है, बस timing की बात है, तो मैं कहूंगा अगर यह 2000 के उपर sustain हो जाए, 2010-2015 तो बिल्कुल first buy condition है, नहीं तो आपको शायद यह थोड़ा dip में मिल जाए, 1960 पे, तो वहाँ पे आपको buy करके चलना है, तो मेरी राय बाय की रहेगी, बस timing का मामल है, तो 1960-70 यह 2015 के उपर, target इसका 2040-2050 तक October में शायद आप dip में buy कर रहे हैं, तो 1930 कर रहेगा, ठीक है, यह तो बात हुगए, कुछ stock picks की, एक बार quickly recap ले लेता है, पुझा के साथ, इनी stocks में से वो stocks फिर से एक list को compile करके लाए हैं, जिन में से आपको धान रखना है, क्योंकि यहाँ पर एक traction देखने को मिल सकता है, पुझा बता है, ज जिसके चलते हैं, आज reaction देखने को मिल सकता है, स्टॉप में, और HCL Tech के जो नतीजे थे, overall मिले जुले थे, और यहाँ पर भी guidance में, माफ कीज़े, guidance में कटौती देखने को मिली है, तो इसका असर आज IT कंपनियों पर देखने को मिल सकता है, कुछ और नतीजों की बात करें तो एंजल वन के नतीजे काफी मजबूत आए हैं, आए में 30% की बात और मुनाफ़े में 38% की बात कंप्टी ने दर्च की है, और margin के तरश पर भी देखेंगे, तो numbers काफी मजबूत नजर आ रहे हैं, डॉक्टर रेडीज पर आज ये reaction देखने को मिल सकता है, कंप्टी का ह कंप्टी बकाया भी ने दे पाई थी, 270 करोड का, और अब खबर आ रही है कि दूसरे तिमाही के ऊपर जो बोड की बैठक होनी थी, उसको भी कंप्टी ने टाल दिया है, तो इसका भी रियाक्शन आज स्टॉक में देखने को मिल सकता है, शुक्रिया पूजाय सब कंपाल क कि लाने के लिए, एक बार चले वापस चलते है आपने पाललस के पास, और इंफाइक एक अडिशन भी है, हमार सत कुछ बूरा भी है, अब आज के ट्रेट्स बताने के लिए, कुछ मॉनिंग बताए आज आज आपके ट्रेट्स क्या हूंगे, ताये दर्शे को कुभी, अजिए, ट्रेट से पहले मैं अब डेट देना चाहता हूं, I think there is news that Virat Kohli is probably going to sit out in tomorrow's match, अजे की फिटनेस देखके उन्होंने डिसाइड कर लिया है, कि he is perhaps not in the same bracket, अजे आपका जो, you know, structure है, I'm sure you must have been an athlete, I'm very sure, बिकुर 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 अजे अपने अपने किसी तरीके से sports से अगर आप जुड़े रहें अपने अडली स्टेजिस में, अडली दिनों में, हर जगे आपको, job में, व्यापार में, market में, sports आपको सिखाता है कि पहले आपको a team player बना है, अपना योगदान बढ़िया देना है, बाकी गेम के ओपर आपका कंट्रोल नही है, और बजार भी किसी sports से अगर नहीं है, लेकिन और जो आप भी अपने daily life में follow करते हैं, कुष? नहीं, absolutely अजे, in fact, sports as they say, builds character, and if you are playing individual sports, like there is a market, then the first thing you say is a victory, you have to achieve yourself, then you can win on the field or court, then you can win on the field or on the court, then you can win on the market, you can win on the field or on the court, then you can win on the market, so the sport market is the first victory that you need to have, which is over yourself and over your mind, so that was on a lighter note, and compliments to your fitness, look, मुझे लग रहा है कि अगर ये dip आता है, जिस तरीके का हम फिलहालिक gap-down होते हुए देखरे हैं, 19-800 के put भी अच्छा खासा base था, so I'll wait for 10-15 minutes just to see, कि वहां पे addition हो रहा है, ये थोड़ा सा put-base नीचे shift होते हुए देखरे हैं, because 19-500-600 के आसपास के जो levels है, यहां पे अच्छा-कासा support है, there might be an opportunity to buy this dip, but I won't be the first one to jump and you know, buy it, मैं 19-700-750 के उपर भी आएगा, तब भी buy करने में comfortable रहूंगा, और 19-800 के जो level है, यह मेरे लिए फिरहाल अभी भी crucial level है to watch in terms of the resistance zone, buy and dip हो सकता है, but don't be the first one to jump the gun, bank and nifty support प्रवाइड कर सकता है, so 44-100, 44-400 के जो levels है, यह support level है, 45-200 के आसपास तोड़ा resistance पेस हो सकता है, दो stocks जो मेरे radar पे हैं, पहला है Maruti Suzuki, दूसरा है 5-star, अब देखी Maruti में हम अच्छा-कासा attraction देख रहे हैं, I won't be surprised कि 11,000 के levels भी आने वाले कुछ दिनों में cross करतें, but near term के अगर हिसाब से आप ले रहे हों तो 10,800 और 11,000 के ही target से ले, 10,400 आपका support zone होगा, मेरे दूसरा pick है that is 5-star, इस stock में हम काफी दिनों से अच्छी खासी uptrend already देख रहे हैं, market के falls से फिलहाल इसमें कोई बहुत जादा फरक पड़ा नहीं है, यह momentum जारी रह सकता है, यहां से आप 777.95 के दो targets के लिए buy करें, 7.25 stock cross रहेगा, बस एक हिदायत यह रहेगी कि market को थोड़ा खुलने दे, settle होने दे, फिर इन stocks पे कोई भी action ले, फिकर्स हो सकता है कि थोड़ा साथ slide आपको देखने मिले, आफ्र दी gap down opening है, ठीक है, यह 5-star कल भी हमको एक share मिला था, में को लगता है, जया परटेल ने हमको share दिया था, आज आपकी list पे भी आग चुका है share और कल भी अच्छा close हुआ, साड़े साथ सो के आस पास, करीश से वा परसेंट थेज़ था, इसकी market एक range पे था, इस share कर जरूर नोटिस कीजिएगा, खुश्पोराज आपको बता रहे हैं, क्या खबर है यह बताने के लिए शर्थ हमारे से वापिस से जुड़ रहे हैं उनसे पता करते हैं जी बिलकुल MRPL जो है focus में रहने वाला है यहां पे जो है पता चल रहा है कि बेंजीन और PX जो परक्सलीन उनके प्रोडक्ट्स होते उनका जो आप कह सकते फाक्टरी के रिवांप होती है maintenance होती है वह अब complete हो गई है इसका मतलब रिवांप या completion हो जाता है maintenance का तो capacity utilization जो होती है वह भी भड़ सकती है और अगबग 200 basis points का जो है increase का expectation सर याद रखिए यह दोनों प्रोडक्स जो है supply dynamics के हिसाब से जो है manufacture करते और अगर overall देखे तो इनका capacity 1.2 million tons पर आनम है इसके लावा जो है company बक्ती बाचीत चल रहे हैं कि छोटे pet cam projects को जो है वह acquire कर सकते और एक बड़ा project NGC का already announced हो चुका है तो उसके कारण street fare कर रहे हैं कि balance sheets जो है थोड़े stretch हो सकते हैं दबाव पर सकता अगले 2-3 साल में short term headwinds भी थोड़े आए है especially अगर GRM की बात करें तो यहाँ पर एक डॉलर पती barrel GRM की गिरावत होती है तो EBITDA में लगबग 1000 करोड का impact देखने मिलता है और बाजार को लगता है कि जो sustainability है strong GRM की वहाँ पर जो है question mark उट रही है और इसके लावा demand में भी जो है एक type से जो है concerns देखने मिल रहे है तो overall MRPL आपकी ट्रेड में focus में होना चाहिए एक fresh breakout देखने मिल रहा है तो मेरे असाब से यहाँ पे position बिल्कुल ली जा सकती है मझे लग रहे है 104 से लेके 108 के जो levels है वो in play आ सकते हैं और अगर आप stop loss देखे तो करीब 96 के आसपास रहेगा ठीक है हमारे बजार तो खुनने वाले लेकिन communities market के अंदर भी आपको इसी तरह का कुछ एक action दिख सकता है आज वहाँ पर कैसे trade बनेंगे बताने के लिए विश्मोहन मारसा जूट रहे है विश्मोहन बताए आप बिल्कुल आज गोल्ड सिल्वर के अगर बात करें तो अच्छी शुरुवात हुई है गोल्ड और सिल्वर में ठीक ठाक तीजी दिख रही है कल के सत में हमने देखा था कि दबा आता लेकिन आज शुरुवात अच्छी हुई है दोनों ही counter मजबूती के साथ यहाँ पर कार हो रहा है copper एक डायरे में है लेकिन zinc और aluminium में हलकी कमजोरी यहाँ पर दिख रही है तो यह कुछ शुरुआती टिक्स है और दस बज़े में हम आगरी मार्केट का भी टिप्स आपके लिए लेकर आएंगे वहां पर किस तरह की उपनी होती है फिर आपके पास आएंगे ठीके बिल्कुल आता है यह तो हो गया एक हाल कमोरेडी इसका इस पर हम आगे भी चर्चा जाई रखेंगे लेकिन तीन में रहे गए बजार खुलने में तो बस सिमेंट में वापिस होगा और हिमांग से एक टेक्निक एक फंडमेंटल पिक लेलू हिमांग सिमेंट में इस स्वांग के अब लाज़केप समय दिख रही है आपका पसंदीच अच्छा रहेगा और लाज़केप में अंदर नमबर वन उसके अलावा अगर मिडिकेप की बात करें तो जेके लक्षमी सिमेंट जेके सिमेंट और जो चेनाई यह मेरे प्रिफर्ड रीजिनल पिक्स है ठीक है तो बात से मेंट पर वी कुछ स्टॉक्स जिसमें हम डिसकर कर रहे थे उसमें एक अनमडीसी भी है काई सवी स्टॉक्स जिन में इंफाक यहां पर ब्रोकिंग हाउस की रिपोर्ट्स में है फ्यूचर्स भी अच्छी खासी तेजी विक्री एनमडीसी पे एक पर अनमडीसी के चार्ट चेक करके और उसके एक्स्पेक्टेद है कि अच्छे धंबस प्री आ सकते है एक लाइस पी ट्रेट बनता है अरतमेश नमडीसी पर अच्छे पूल रहा हूँ, इसमें कापके इच्छे एक ट्रेट बनता है, आपके इसमें लेना है तो पेशिंटेब ली जा सकती, इस्टोपरोस लगाना चाहिए, मुझे इसा लगता है कि इसमें बढ़े टार्गेट के लिए प्ले करना चाहिए, जो कि बढ़ा टार्गेट म पर ये बात हुई, अब खुथली वमाक्षी का पास चलते हैं, आज की बिग बॉल ब्रोकरज समझते हैं, वमाक्षी चिपलकुल आज का बिग बॉल ब्रोकरज है, एस्बिया के उपर हम देख रहे हैं कि यूबियास की तरफ से रुपोर्ट आ रहे हैं, इन्होंने अपनी राय को डाउंग्रेट किया है, खरुदारी की राय से राउंग्रेट कर दिखवाली की राय दी है, अपना टागिट अपनी रेटिंग को डाउंग्रेट किया है, और इंपोर्टन यह है कि यह पहला बड़ा डाउंग्रेट तो सेल है कई सालों में, SBI पर UBS का कहना है कि रिटर्न रेशों फ्यट्वाइट हो सकते हैं, और इन फाक्त Fy25 से डिकलाइन एक्स्पेक कर रहे हैं, CET 1 भी 10.8% ले और अपना टागर प्राइस भी खड़ाया है, ओके ठीक है, SBI वाली जो खबर आपको बता रहे थी हैं, और आच SBI आपको दीख भी रहा होगा, करीब आठरों पर गैप डाउं नहीं ओपन कर रहा है, 140 पॉइंट के आसपास निफ्टी के आपको गैप डाउं दिखेगा, इसके अलावा जो शेर कमज़े हो रहे हैं, वो भी आपको बताता हूं, आईटी की लीडर्शिप के साथ है, इन फोसी सबसे ज़्यादा 4%, डाक्टर एडिस SBA खुलेगा, इन तीनों पर कहिना कई खबर है, बज है, यह उससी के साथ ओपन होते हूँ, आपको दिखेंगे, खैर मार्केट की ओपनिंग हो रही है, साथे 500 शेरों का इस समय अड़ांसिस हुआ है, और साथे 900 शेर डिकलाइंस के ज़्यादा है, यह निकि दोनों हजार से कम है, अच्छा पॉइंट ही है कि मजार इसमें फाइट कर सकता है, क्योंकि उसके पास डिकलाइंस के तदाद बहुत ज़्यादा नहीं है, दूसरे इंपॉर्टेंट बात के मार्केट के बास सपोर्स अभी भी बरकरार है, जैसे चवालीज जार दाई निफ्टी का बचा है, इनफेक्ट चवालीज नहीं, चवालीज तीन सो वाला सपोर्ट भी है तो वो पूरी तर से गया नहीं, बजार ने डेमेज तो किया अपनी आईटी की वाज़े से, बट उतना नहीं जितना लग रहा और सुबर से यहीं डम डिसकेशन भी कर रहे हैं, हमको रतनेश ने भी बात बोली और संतोज भी एक बात बोल रहे थे, खेर आगे बढ़ते हैं, इसके अलाबाब को से शेर अगर आप टीसेस को भी काउंट करें, टेक महंद्रा को भी काउंट करें, तो परसेंटेज में गिरावट मात्र एक एक परसेंट की है, इस से ज्यादा नहीं है, और आप यह आप अडवांस देख पा रहे हैं, और अडवांस डिक्लाइन, तो थोग वासा एक हजार का इस जान में भी आ गया, तो कल अपने नंबर का इंपक्ट कली खतम कर दिया, सेम हो सकता है, इन फोसिस भी ऐसा ही करें, अपने नंबर का इंपक्ट आज या कली खतम करें, तो आपको एक रिदम मिल सकता है वापिस से, आज और शेर कौन से कमज़र हैं, उसमें डॉक्टर इस है, खबर आपको पता है, इसमें 483 इशू हुआ है, जो तेजी वाले स्टॉक से उसमें, आप यकीन नहीं मानेंगे, टॉप 15 में से सबसे उपर SCL टेक है, सबसे उपर SCL टेक है, और दूसरा शेर है, हीरो मोटकॉप, तीसरा है मारूती, चौथा है, ओंजी से और पां कि ऐसा नहीं है कि बहुत टेजी से IT कंपनी से बजार को नीचे धकेल दिया हूँ, निफ्टी 50 भी अबर चेक कर लेते हैं, हीर्ट में आपकी स्क्रीन पर आएगा, निफ्टी 50 के अंदर अगर आप देखेंगे, तो वहाँ पर आपको गेल, आज हमने दिया, ट्रेंट, जो से एक स्टॉच दिखेंगे, जहां पर निउस है, लेकिन सब का लब लबाब यही है, कि मार्केट को रेंज में रखने में काम्याब हो रहें, और अभी आप अगर देखेंगे, तो रिकावरी इतनी फास्ट है, कि निफ्टी 100 पॉइंट के भी नीचे आ गया, अपनी गिरा कहां कहां action है, थोड़े से तो आपको energy stocks में move तिख रही है, oil index stocks में move है, petronet LNG में move है, IT के सारे counters नीचे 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 में, midcap के कुछ आप counters हैंगे, Tata Alexi जैसे counters में move तिख रही है, थोड़ी सी, क्यूंकि आज सारे sectors में गिरावत है, और सबसे कम गिरावत तो आपको दिख रही है, तो बाजार के थोड़ा defensive की तरफ, तो बाजार के तो बात करते हैं, गिने वाले शरू की भी बात करते हैं, गिने वाले शरू में metals के stocks आपको clearly दिख रहे है, stale जैसे stocks, jindal, steel and power, reality index इतना चल चुका था, वहाँ अची profit booking दिख रही है, गोदरिश property जैसे stock पे आपको यहां पर profit booking दिख रही है, gas के भी कुछ counters चलने है, IGL जैसे और new age stock में, delivery जैसे stocks में भी आपको थोड़ी profit booking दिख रही है, तो लेकिन क्या recovery कोई attempt होगी, बाजार देके थोड़ा रिकावर गुए है, खुलने के बाद से, वो इसलिए होगा है, इसलिए ह जैसे अद्धिए होगा है, हमान तो बहुत है तो लिए ना चाहिए, तो लिए टीक है, लेकिन मेरा ये विए कि बाजार बाजार लिए थोड़ा लास्ट दो दिन के अंदर, तो जो शॉड़ा था, उठोड़ा था कभर रुका है, रेस तो दे दिन में क्या होता है, यह दे जी सुभी डिमपी ने हाइलाइट किया था कि MMTC में ने कल बड़ी तेजी देखी, तो मेरी मिज़र अब MSTC पर भी है, यह स्टॉक भी चलने को तयार है, इस टॉक को रड़ा पर रखिए, जिसे इस टॉक 465 का लेवल क्रॉस करेगा, एक बड़ी तेजी देखने को मिलेगा आज ही देखने को मिल सकते हैं, तो आप करेंट लेवल पर बाइं कर सकते हैं, आज के लोग करेवन 451 का है, उसका स्टॉक लाग के बाइं कीजिए, 480 का टागेट रहेगा, इस सर हो सकता है क्या है, यह स्लो, जी सर, आज का Sixer Stock, आज का Sixer Stock बोल रहे हैं, आपके साब से आज का Sixer Stock बन सकता है, आज का Sixer Stock कौन सा होगा, ओपनीं फ्रेड में, कुश, तो मेरे रेडार पर जो स्टॉक है, यहां पर जो Sixer Stock है आज का, यह एलेकॉन इंजिनेरिंग हो सकता है, बेस बनने के बाद एक स्टेडी रिकावरी इसमें हम देख रहे हैं, आज की मार्केट की जो सॉफ्ट ओपनिंग है, उसका भी इस पर फिलहाल को यह सर नहीं पढ़ता हुआ दिख रहा है, तो मेरे साब से यहां पर एक पोजिशन कंसेर करें, 855 और 870 के दो लेवल के लिए, स्टॉप लॉस जो है, इसको आप लेके चले करीब 820 के आसपस, जो इसका सपोर्ट जोन है, तो नियर टंप के सबसे प्ले करना चाहे, तो एलेकॉन एंजिनेरिंग कुट भी दे स्टॉक, एलेकॉन एंजिनेरिंग के ऊपर आप नजर बनाईए, अक्षे भागवत, आपका सिक्सर स्टॉक कौन सा होगा आज का, मेरा सिक्सर स्टॉक, IT शेतर से HCL Tech रहेगा, रिजल्ट के बाद gap down हुआ, बहुत बढ़िया recover करा है, यहां पे 1250 पे trade हो रहा है, तोड़ा साथ 1235 और 40 के बीच में एक मिले तो entry कीजिए, 1275 का पहला target रहेगा, 1280 तक extended target बनेगा, 1215 का stock loss बनेगा आज ट्रेड में, ओकी, रतमेश, आपको आज का sixer stock कोल सब होगा, देखे एज़े जी, मैं पहले 4 तो पहली मार चुका हूँ, कि शेल्ट भी ऐसे बजार में भी आप देखे, 295 तक आगया है, अब रहा सवाल sixer का, तो मेरी तरफ से एक rights रहेगा, काफी अच्छा इसमें एक formation based बन चुका है तो यहाँ पे 482 का stop loss लागा लें, मुझे ऐसा लगता है कि 5-17 रुपे दर के target इसमें देखना को में लाएंगे ठीक है, कुछ कुछ और stocks पी है, market के अंदर जो शुरुआत में अच्छी steam से पकड़ रहे है, एकदम से, गेल पे क्या positions को carry करना चाहिए, दोर पे उपर आगए, दो तिन दिन से अच्छा चल रहा है, एक बार संदोज जी आप ही बताएंगे, गेल यह future का stock है, यह sixer तो न है, बल्कि है, single or double लेने वाला share है, यह दिन पर आपने कुछ दिन पहले इसको highlight किया था कि stock को नज़ा तकना चाहिए, मुझे लगता है, stock of the series हो सकता, आखरीक के second half में, series में काफी तेज मेंटम पपर सकता है, यह stock जैसे positional basis पे 133 का level cross करेगा, इसमें बढ़ी तेजी बने परसेंट उपर है, कल 20% circuit लगाने के बाद, आज फिर से 6% यह share उपर आ गया, angel broking के पास भी 3% किया, इसका छोटा भाई है, MMTC का ITI, उसके अंदर भी गती आ गई है, यह बर्खुश आप ज़रे चेक करेंगे, ITI, यह आज का sixer stock हो सकता है, क्या? तो दिंपी, यहाँ पे हमें एक चीज जो लग रही है, कि यहाँ पे आपको clear negative वारेशाई divergence से एक देखने मिल रहा है, और आप देखें, तो पिछले चार दिन से stock थोड़ा सा flatternout हो रहा है, 235 के आस-पास, तो अगर वो लेबल नहीं cross होता है, तो आप इस stock को sideways जाते हु देखें, तो 235 के ऊपर मुझे लग रहा है कि यहाँ पे तेजी आ सकती है, तो अगर कोई लेना चाहे तो 235 के ऊपर ले, अब अब अंपिल देन, यहाँ पे आप 225 का जो trailing stop loss है, यह लगा के hold करें इसको, तो बहतर strategy रहेगी, fresh long should only be considered above the level of 235. कुछ और stocks, और especially energy pack stocks, Gale जैसे stocks, Petronet जैसे stocks, यह क्या success हो सकते हैं, Gale तो चल भी रहा है, Santosh, Gale पर आपका trade होगा? यह पर इसाब भी मने बताया है, कि Dimpe ने इसको highlight किया था, और मुझे लगता है कि stock of the series हो सकता है, एक बड़ी तेजी के लिए तयार है, इस stock में perform नहीं किया था इतना जादा, लेकिन अब यह multi-month breakout को तयार है, तो मुझे लगता है, इस stock को definitely आप radar पर रख सकते हो, as a option player भी आप इसमें buying की opportunity दून सकते हो, तो मुझे stock अच्छा लग रहा है, इसमें बताया संतोष, अब आपको इतना conviction strong आ रहा है, कि option के जरी भी आप trade बता रहे है, cash के targets भी बताया है, और फिर कॉंसी strike को option बता रहे है, इसमें option में जाते है, तो इसका 130 का call option अब भी around 4 rupees के aspect trade कर र life का, इसमें भी अच्छी momentum पिछले दो दन से है, और life insurance, non life insurance के data point पर trade बनता था, उसके बाद ये चलना शुरुआ, उन दिनों में तो नहीं चला था, लेकिन अब anticipation earnings की है, SBI life पर trade करेंगे आपरतनेश? आज हमारे पैनलिस के stocks बहुत है, शांदार वूब दिखाई जाएंगे, तो आज हमारे पैनलिस के stocks बहुत है, शांदार वूब दिखाएंगे, कुछ, एक cash का stock है, Eureka Forbes, आज पहले 10 कि मिनिट के इंदर ही stock चलना शानु कर दिए, उसके चार्ट चेक करके बताएंगे, ये 500 क्रॉस किया है, उसके उपर बढ़ रहा है, क्या ये breakout का sign है, अली? तो अजे, मैं कहूंगा कि नेर टर्म के इसाफ सबसे अगर आप देखे तो ये breakout अलड़ी आ चुका है, और अगर आप देखे हैं, तो ये हमारे एक ट्रैकिंग लिस्ट में है, कुछ समय से, कल इसमें बहुत बड़ी वॉल्यूम एक हमें देखने मिली थी, कुछ समय पहले देखें, लास्ट वीक भी एक दिन था जहां पर इसमें अच्छा का सा स्पाइक आया था, तो वॉल्यूम अक्टिविटी दिलिव अच्छी बात यह है कि इस ब्रेक आउट के बाद इसके जो की हर्डिल्स थे, इसको इसने एक एक क्रॉस किया है, तो यहां से मुझे लग रहा है कि और ऊपर के लेवल्स दिखा सकता है, काफी समय से एक डाउनवर्ड स्लोपिंग चैनल में चल रहा था, अब उसका हमको ब 4.95 के आज पस लेके चले, तो इस स्टॉक वाज द्यू आप मुझे आपको और बड़ी मुझे दिख रही है, तो बिल्कुल इसको आप अपने रेडार पर रख सकते हैं, इन फाक एक सिमिलर स्टॉक है, जिसमें हम एक अच्छा कासा डिलिवरी और वाल्यूम एक्शन सकते हैं, इवन दिस वांस दिवरीक आउट. अब इसमें हाई लगा है, 348 का, गए 344 को पर टिकने में काम्याब हो जाता है, तो मुझे लगता है, यह स्टॉक के 380 तक के लेवल दिखा सकता है, तो इस ट्रॉक्चर अच्छा है, खरिदारी कर सकते हो, नीचे आपका स्टॉप्रोस रहेगा, 330 उपीस का. अब आपको एक स्टॉक बताया था, ITI और यह का था कि MMTC का छोटा भाई है, और देखती देखती है, उसका बड़ा भाई बिन गया, परसंटेज में अभी आठ परसंट अपर हो गया, थोड़ देर पहले, मैं कुद्याने में शाए संतोज से पता किया था, संतोजी आप से पता किया था, कुछ आप से डिसकुस हो था, ITI, जी आडिम पे बिलकुल, और हमने यही डिसकुस करे था, कि 4.35 के उपर जब निकलेगा, तो मोमेंटम तेज होगा, अब हू नियू कि 4.35 के उपर इतना जल्दी और इस थारा से निकलेगा, बट मैं अबरदस्त स्टॉक अपने इडिन्टिफाई किया था, यह 4.35 के उपर निकलते ही, हमने जो सीधा बबतिक आते हुए देखा है, वो 4.40, 4.43 का आते हुए देखा है, तो इस वो इस तॉक बेरी वेल इडिन्टिफाइड, और किसी ने अगर डिसके लिया हो, यह पहले सुन ठीक है, यह 7% अभी है, मैं को लग रहा है, शाद 10% की तरह दोड़ जाएगा, अगर मार्केट में जाला बड़ा डेमेज हो और नहीं होता है, अच्छी रिकावरी भी है, एक बार आप इंडाइसिस को वापी से दिखा दीजे, 50% से रहा रिकावर कर चुके हैं, और मार्क में जो एबड़ा करने की ताकत अरहां, बहुत बढ़ गई है, बहुत जदा बढ़ गई है, एबड़ा करने की ताकत, यह बात सच है कि मोमेंटल को पार करने पर रिजिस्टेंस ब्रेक नी कर रहा, लेकिन ये बात उससे भी कहीं ज़्यादा सच है, कि मार्केट अपने सप पर आने की आपको मौका और भी देगा बजार आप आईए गिरावट मिलिए प्रॉफिट बुक कीजिए बाहर चले जाईए सिस्टम में यह काम करना अगर आपको आगया तो में को लग रहा अगला एक देड़ महिना भी आपके काम आएगा किसी भी डिप को बाट करना है बर 200 से 500 पांट इससे ज़्यादा नहीं क्योंकि इस से ज़्यादा की कैपिसिटी नहीं अभी मार्किट की इंडाइसिस पर कम से कम देने की एक और शेयर है कल हमको किरन ने बताया था हमने भी कई बार आपको नूटिस कराया वो था चंबर फेटलाइजर कल यह शेयर 80 की रेंज में था आज 90 की रेंज में आ गया अभी अगर चला तो बहुत जोर का चलेगा और इस सीरीज का वहना बेस शेयर भी हो सकता है एक बार रतनेश जी आपकी रिकमेडेशन 293 पर चल रहा है पुजिशन एटी की प्लस हैं तो 320 का टार्गेट लगाएं और अगर एटी की प्लस नहीं है 93 पर पंच करें बिल्कुल अगर कल की पोजिशन सबसे करें लॉंग है तो यहां पे स्टॉप लॉस लागा लना चाहिए 290 का और इसको पेजी को इंगर करना चाहिए 300 रुपे तक के लिए और किसीने नहीं पोजिशन नहीं बना पाए तो आज भी इसमें पोजिशन मना सकते है अगले 15 दिनों के लिए और इसके अगले 15 दिनों के लिए त्यार कर रहा हूं और इसके अंदर जैसे अपने भी चंबल की बात की एक इसी तरह से शेयर है बाल केशन इंडस्टीज चब्वी सो के उपर आ रहा है एक बार है संतोशी में शेयर आपसे पता करता हूं बाल केशन इंडस्टीज के पास अच्छी चीज़ी है कि कंसॉलिडेट करके रियक्शन देता है लेकिन जिस चीज के लिए जाना जाता है ना कि 6% 5% का मूव दे रहे वो नहीं दिखा पार रहा है यह कब आएगा यह 5% का मूव एक दिन के अंदर इस जिंपीज के चार्ट इस्टेक्चर कापी अच्छा एक कपने इंडल फॉमेशन का बेक आउट है इस टॉक अपने 20 दियम ओंगरज के पर बहुत अच्छे से सस्टेन कर रहा है यह देखिए कुछ ने आपको बताया था कि ब्रेक आउट हो रहा है और अभी हम जब बात कर रहा है तो यह रेक फो पांच पर सेंट उपर हो गया एक और स्टॉक डिसर्स करते हैं अपने शे इंफेक्ट अक्षय भागवत से किलता हूँ अक्षय इंडो काउंट इंडो काउंट रेडार प्याते हैं इन्हों ने अपने जो यूएस में एक्स्पूर्ट से उसको बहुत बढ़ा लिया और यूएस मार्केट में इनका मार्केट शेर बरता जा रहा है यह ख़बर आई थी इंडो काउंट भड़ा प्लेयर है यह कंसॉलिडेट कर रहा था इंडो काउंट का चार्ट स्ट्रॉक्चर बहुत ही स्ट्रॉंग है बहुत ही पॉजिटिव है जो इमेजएट में 250-255 थोड़ा से एक स्टॉप ओवर पॉइंट है ज्यादा कोई रोप टॉप नहीं सिर्फ टॉप ओवर रहेगा यह चार्ट जाने वाला है मोश्टली 300 की और जो करीबन हमको दिखे थे 2022 स्टेमबर में तो तेजी का चार्ट है बाय करके चले करेंट पर एक्कुमिलेशन वाला जोन है मोमेंटम पिक अप होगा जैसे ही 25 पंद उटेगा 225 का स्टॉप लॉस बना के चलना है और तोड़ा आप ट्रेड को टाइम दीजिए एक देड़ से दो महने का आउधी दीजिए और 300 के टारेट के लिए इसे आप प्ले कीजिए प्ले के लिए अच्छे कांटर्स हैं जो हमारे एक्सपोर्स डिसकस कर चुक है तिंग टाठा कंजूमर आग सुमा श्याज संतूश की पिक्ति वहां पर भी अच्छा मोमेंटम है अच्छा प्राइस बेस दिख रहा है और यह पिछले एक दो दून से चल भी रहा है अगर जिसने अप तक नहीं आट किया हो उसे आट करना हो तो तो तिन लेवल्स पर करें रतमेश अच्छ के सत्र में दिया है कंटिनू हाराई फॉरमेशन में तो बिल्कुल इसने नहीं कहा है तो आज के सत्र में भी इसको एड करा जा सकता है इस टॉपलोग यहां पर बनेगा 2840 का 2840 का मुझे इसा लगता है कि इसमों टार्गेट कम से कम मिनिमूंग साइड यहां से कम से कम 2980 के लिए हमको आते हैं ठीक है और दूसरे जो कांटर्स हैं जहां पर तेजी से शॉट्स आपको कवर होते वे दिखाई दे रहें क्या पे अच्छा सपोर्ट इसको 3140 से 3100 के बीच में तो पोजिशनली हुए आपका मेरे साब से 3090 का साथ खरिवारी करना चाहिए उपर में यह 250 का लेवल निकलता है तो इसमें एक शॉर्ट का भी मूह देखने को मिलेगा तो इसमें एक शॉट का भी मूह देखने को मिलेगा तो सब्सक्राइब तो इसमें पहले एक ब्रोकरीज में इसमें निगेटिव कैटलिस्ट बनाया था कि यह नेक्स तीस दिन में बजार्स ज्यादा घट सकता है हो दिया काम इसलिए कोई ब्रोकरीज में अगर ऐसे पढ़के आप एक दम कूदिये ट्रेड वे इससे पहले थोड है क्या खुश आज भी 4% या इसमें मुनाफ़र वसूल करने अगर ले रखा है तो इसस करते हैं तो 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 फ़ाइस के चलूप लेवल्स है इसके पास में ट्रिलिंग स्टोप लेके चलूँगा थी तौशन के टारगेट सख कि लिए मिसको होल्ड करूँगा क्यूकि एक फेस्ट था और ब्रेक आउट डिया है इसके बाद का तो में हैसाब से यहां पे यह तो यहां पे बिल्कुल पॉजिशन बनाए रखें बस ट्रेलिंग स्टोप लेके चलें टूप लेके चलें टूप लेके चलें टूप का जो लेवल है इसके आसपास स्वी ताउजन और उसके ऊपर की लेवल्स आपको आने वाले कुछ अश्टों में देखने मिल सकते हैं एक थोड़ा और शेयर भी है जिसको आप पॉजिशनली अगले पंदरा दिनों के लिए रखेंगे तो शायद आपको ठीक पैसा मिल जाएगा देखिए अभी ना मार्केट उस तरह से नहीं हुआ है कि जहां पर आपको एक दम से दो दिन में पैसा बन जाएगा थोड़ा सा समय देजिए अच्छा पैसा आपको जो चाहिए वो आपको मिल जाएगा उसमें एक नाम है MGL का ये आपको बताएंगे अक्षे भी भागवत अक्षे आपको लग रहा है कि MGL अभी चलेगा इसके इस स्टेंट पन रही है थोड़ी बड़ पॉजिशन है गैस वारे स्टॉ अबचर देखे तो 1140 जो एक बहुत ही एहम स्टर है जो एक ब्रेकाउट पॉइंट देखा जाएगा करेंट सिचुएशन में वहां पर अभी ट्रेड हो रहा है तो आज ब्रेकाउट होगा कि नहीं वह वाली बात है ब्रेकाउट कर जाता है तो फिर बहुत ही स्ट्रॉंग अपसाइड प्राइज मूँव देखने को मिलेगा जो आपको 1175 या 1200 तक के भी टार्गेट देखने को मिल सकते है तो तो थोड़ा सा आपको यहां पर ब्रेकाउट के लिए वेट करना है ब्रेकाउट पॉइंट है 1145, 1150 के उपर ब्रेकाउट ना कर जाए तो भी आपको थ थो जब पहले हमने आई टी आई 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 आपको नोटिस करा था वो करीब 9, 9, 10% के करीब करीब पहुंच गया चार सारह 4% था जो आपके सामने हमने बात रखी थी कोशने का चलेगा 35 के उपर 35 के बाद 37 37 के बाद 47 और आपके करीब 10% के स्पीड से बढ़ रहा और वो सारी मल्टिनेशनल कंपनी के साथ कॉंपीट करेगा और बुक काफीच है स्मैश उसका नाम था तो उसके बाद से रुका नहीं है और अभी तक नॉन स्टॉप चलते हुए यह शेर यहां 500 रुपे तक आ चुका है अच्छा शेर है चला दूसरा एक चीज में और इंडिया विक्स पहले अग्रीन में था अब यह नेगेटिव हो गया अब आप अडवांस टिक्लाइन देखेंगे तो 81 शेर वन सी वन जी वन जिरो टू है अगर यह कुछ ना भी बदले ना कुछ ना भी बदले तब भी वाजार की आज की क्लोजिंग कोई बड़ी बात न देंगे तो छोड़ देंगे यानि कि आज और रिकवरी आने के चांसिस भी है कम सब्सक्राइब अगर यह सिर्फ रेशो भी ना बदले तो आपकी स्क्रीन पर बदल रहे हैं बदल गई फिर तो कहना ही क्या कुछ कुछ और शेर देखते हैं जहां पहर आज दो रेल्वे का जो थोड़ देर पहले मिस्टर केडिया हमको बताके गए और दूसरा है रिट्स का शियर रिट्स संतोष्टी इस दोनों से जीतेगा कौन रिट्स या इर्कॉन कि ऐसे कि रहे हैं जो इस तक्षर के अच्छे दौनों की एक करेक्ष्ण के बात हैं दौनिया सपोर्ट के आसपास एर चार्ट के बात करिए इर्कॉन लगत थर्कॉन कंब्स के जादा बैटर लग रहा है क्यूंकि एक डबल बटम फोमेशन मीशने तो उपर में आप सब्सक्राइब करेंगा तो बढ़ी तेजी बनेगी नीचे सपोर्ट आ रहा है वन थाटी नाइन का है अक्षे इस बी आई के चार्ट को लेके आईए डेटा यह बता रहा है कि उस पर फ्रेश शॉटिंग शुरू हो चुकी है हमने आपको सुमा बताया था बिग बूल प्रो बहुत दिनों के बाद यूबियस ताम की ब्रोकरिज ने इसके उपर एक डाउंग्रेड लगाया है और उन्हें यह पांसो तीस का टार्गेट लगा दिया है साले साथ सो था उनका टार्गेट करीब-करीब और यह कह रहे हैं कि रिटर्न रेशो जो है वो पीक आउट हो ग एस्पेशली जो SBI का टेकनिकल सेटाप देखे तो 585 का जो सपोर्ट जोन था यह उसने ओपनिंग ट्रेड्स में ब्रेक करा है ओप्शन्स में भी 570 और 580 के पुटों में काफी एक्टिविटी और ओपन इंट्रस की बड़ाग देखने को मिली ओपनिंग ट्रेड्स में त तो वीक जेट अप है जब तक 585 के ऊपर ना चले इसे बाइंग ना करना शॉट करने की सलाह रेगी फॉर्ट ट्रेडिंग शॉट करने की सलाह फॉर्ट ट्रेडिंग एक और स्टॉक लेके आईए संतोष से डिसस करते हैं जहां एक रिबाउंड आया था 2290 के रिलाइंस की बात कर रहा हूं में एक महीने का चार्ट दिखाईए और उसके बाद वो रिबाउंड गया 2265 के आसपास बने पूरा ट्रे जी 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 रिलाइंस की बात करें तो आपने दोसों के मुनियोर से इसने बाउंस बग दिखाया था पर नर्मली कोई स्टॉक डाउं ट्रेंड में रहता है तो वह तो हाई लगा है तो वहां हमको एक पॉस देखने के मिलगा है पर यहीं इसका डिमांड जो ने 2320 से 2320 के ब क्रॉस करता है तो पॉजिशन को और राइट कीजिए क्योंकि उसके पर निकलने के बाद इसमें 2460 तक की अप्शाइट देखने को मुनि सकती है एक राइडर के साथ था इस शेर के मैं पता कर रहा हूं जिसमें मेरा कोई नीजी इंटरस्ट नहीं है वो है मैट डावल्स का शेर यॉनाटिट स्पिरिट्स मेरे चार्ट पे अभी एकदम से वालिम के साथ थोड़ा यह उपर आया और मैंको ऐसा लग रहा है कि 1080 पार करे अने दू या फिर अभी भी प्लस कर सकता हूं पहले तो मैं यह बहुत ही क्लियर कर दूं कि इसमें आपने जो कहा कि आपका नीजी इंटरस्ट नहीं है मैं उस बात बिलकुल बाई नहीं करता हूं ठीक है इसमें वेस्टेड इंटरस्ट इस देर अगर नेर तर्म रेजिस्टंस से थाउजन एटी वाला इसको एक बार के लिए पाक कर दे तो जो रीसेंट मूव आई है इस वेरी हेल्थी, वेरी एंकरेजिंग, वॉल्यूम्स में हमने मार्जिनल अप्टेक देखा है और थोड़े और होते तो शायद आपको और थोड़ी शूर मिलती पट मोमेंटम इडिकेटर पे अच्छा खासा आप ट्रेंड है यहां पे आप देखे तो वॉल्यूम्स में मार्जिनल पिक अप है तो अगर आप चाहें तो यहां से एक ट्रेड बिल्कुल कंसेडर कर सकता है और जो मेरा स्टॉप लॉइट फॉर थाउजन एटी रेसिस्टंस इन फाट मेरे लिए वह फर्स टारगेट के तोर करेगा तो तो थाउसन एक टी मेरा पहला टारगेट होगा ग्यारा सो मेरा दूसरा टारगेट होगा तो निर टर्म के हिसाब से इन दो लेवल्स के लिए मैं प्ले करूँँगा और जो मेरा stop loss है ये 1035 के पास में रहेगा इस बिच मारकेट के अंदर जो एक short covering आनी थी यानि कि gap down के बाद जो buying होनी थी जितना हम read कर पा रहे हैं अपने charts और अपने data की basis पर मिरे को लग रहा है वो complete हो गया अब आपका जो second half है यानि कि इसके बात का जो बजार है वो बहुती boring और बहुती dull होने जा रहा है कम से कम indices पर तो होने ही जा रहा है तो इसलिए indices वाले थोड़े साफधान रहें हाला कि या शुक्र रहा है मैं expect करता है dull नहीं होना चाहिए बढ़ डाटा यह allow कर रहा है कि अब आप थोड़ा first जाएंगे तो इसलिए आप अप कोई भी position indices पर कर ले रहे है options को 10 बार check करना और futures पर ले रहे हैं तो अपने वित्तिस अलाकारों से पूछ करे रहेना अगर आप कोई intraday positions लेना चाहती हो तो वैसे ठीक है वैसे कोई such कोई problem दिखने रही है एक और share भी है जिसको मैं थोड़ा delivery के लिए लेके रखना चाहता हूँ इसलिए मैं ज़रा अक्षे से पता करूँगा और ज़रा long chart अक्षे आप उसके देखिएगा यानि कि weekly और monthly वो है IOC इसको पोजिशनरी रखूंगा तिल नई सरकार तक तो मैं इसके अंदर सही rate पे entry मार रहा हूँ क्या दिए या डिम्पी जी या लांग टर्म चार्ट मंतली चार्ट में अगर मैं इसका सेट आप देखू चार्ट पे तो बहुती स्ट्रॉंग सपोर्ट जोन पे फिलाल गए तीन महिनों से अगर आप देखे तो 87 और 90 यह जो सपोर्ट जोन से बार बार IOC का एक bounce back देखने को मिल रहा है तो अगर आप risk reward का pay off देके weekly करें या long term करें तो यहां पर बहुत चोटा stop loss है और बहुत बड़े target है तो pay off बहुत ही सही better trade के लिए तो यहां पर एक support base है 90 का और अगर recover कर जाए जहां पर probability बहुत ज़्यादा दिख रहे है IOC की तो यह recovery का candidate दिख रहे है तो यह recover कर जाएगा उपर में शायद आपको इसमें target काफी बड़े मिलेंगे 120-125 तक भी बन सकते हैं दो से तीन मेने के आउधी में अगर अगले मेने की बात करो तो शायद 110 तक दिखे आपको तो बिल्कुल 85 का stop लगा के 5 रुपे का stop 30 रुपे का target वाला यह candidate है तो मैं buy करने की सलाह दूँगा IOC में positive setup है और risk reward बहुत ही बढ़ी आए यह current rates पे आगे बढ़ते हैं और हमारे साथ बने रही है आप result season चल रहा है IT पर focus है एक और शांदार management हमारे साथ जूड़ रहे है आप इनके commentary को सुनिए उसके बाद अपने trading investment decision करिए हमारे साथ नीरज अगरवाल जूड़ रहे है HCL Tech से और second quarter के जो HCL Tech के results आए mixed रहे मिले जूले रहे तो नतीजों पर खास बादशीत हम आगे लिके चलेंगे क्योंकि प्रतीक अगरवाल स्वारी प्रतीक जी CFO है company के बहुत है शुक्रिया प्रतीक जी आज हम से जुड़ने के लिए आप में जो है जो कल PC हुई थी आप परफॉर्मेंस आपकी company का भी सुधरेगा यह confidence कहां से आ रहा है क्या visibility आपको ऐसी दिखती है जिसकी मुझे से आपने ऐसा कहा सबसे पहले तो हमने एक बहुत mega deal announce किया था on 10th of August that deal will kick off as per schedule 1st November से वो deal शुरू हो जाएगी और वो बड़ी deal है हमने आपको बताया था 2.1 billion dollars over 6 years जिसका average 330 million dollars बैठता है per annum and उसका आप सोच सकते हैं दो महीने का कितना contribution होगा और fourth quarter में एक extra महीना और मिलेगा क्योंकि यो पूरे 3 महीने मिलेंगे compared to 2 महीने in Q3 तो हमारा ask rate जो हमने services business का organic guidance दिया है which is 4-5% for the year उसको अचीव करने के लिए हमें 2.6% to 3.8% is the range in both the quarters, each of the quarters और जो लाल डील है वो अकेले you know more than half percent, half of this ask rate deliver करेगी और जो हमने बाकी deals sign की है like this quarter total deal win was 4 billion dollars 2.1% was from the mega deal and 1.9% other deals are also there so उनका contribution भी रहेगा अगले एक दो quarter में Q3 और Q4 में so we are very confident हमने जो revised guidance दी है we are very confident to meet that all right, बिलकुल Mr. Pratik, एक और चीज़ क्योंकि आपने बहुत strong metric is quarter में देखने को मिला जो standout भी था वो ये था कि आपकी काफी strong margins पे बीट देखने को मिली लेकिन Q3 पे आपको क्या-क्या headwinds देखती है of course understanding की wage hikes होंगी और ये आपको लगता है कि कही न काई growth kicker को offset कर सकता है growth इतना strong रहेगा is one factor like you have आपने बिलकुल सही पकड़ा उसको दूसरा ये भी है कि हमारा Q3 software business का strongest quarter होता है तो there is a peak revenue which flows down to margins also software business is not that much of variable cost so जैसा आपने पिछले साल December quarter में हमारा 19.6% margin था और Q2 September quarter last year was 18% तो you know I think Q3 again is going to be a peak margin quarter also like other years simply because of the seasonality in the software business and of course the growth in the services also will continue on that 2.6 to 3.8 ask rate आपकी भी इस साल deal wins काफी अच्छी रही मैं थोड़ा आगे का forward looking होके आप से पता करना चाहता हूं कि आपकी यह यह deal जीतने की जो run rate है वो किस तरह से रहेगा आगे चलके हमारा पिछले कम से कम 7-8 quarter when you look it to deals uh but it continues to be pretty high level 9% is the drop in the pipeline so nothing to worry about it is very strong pipeline some of the deals are advanced stage so तो अगले दो कॉर्टर में भी हमारा अच्छा डील गिन रहेगा एंड रेंड शुड बेट्वीन टू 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 अब यह बताईए कि जो स्पेंडिंग की एक्सपेक्टेशन है आगे चलके 24 की इवन 25 की एफ़ाइट 25 की वह किस तरह क की नजर आती है आपको क्लाइंट स्पेंडिंग पर अभी थोड़ा मुश्किल है थोड़ा 24 क्यलेंडर या एफ़ाइट 25 के बात करना बिकॉस दो वर्ल्ड इस स्टिल वोलाटाइल राइट इन दिर इस दिर आल कैंट्स अपनिंग इन दो वर्ल्ड तो अब जब नया साल होगा तो personally I do expect things to become better because you know US growth has been good actually there's no other way to put it it is better than expect most people expected last year same time right so हमारा जावतर business तो US से आता है so we'll wait have to wait and see too early to call right now all right thanks very much Mr. Pratik बहुत बहुत शुक्रे आपका आज समय देने के लिए और इस सारे insights समारे साथ सारे सवालों के जवाब हमारे viewers के लाने के लिए बहुत बहुत शुक्रे आपका चले यह तो बात रही HCL Tech के numbers की आज HCL Tech का stock अचा कर भी रहा है in fact top gainer at high percent क्यों by to other IT companies लेकर आप बढ़ते हैं आगया और आज का option का trade समझने कोशिश करते हैं हमारे साथ option का champion Nilesh Jain मौजूद है आई उन से बात करें आज करें आज का क्या होगा option का trade निलेश आप सुन पा रहे हैं मुझे ठीक है निलेश यह सच संपर्थ नहीं हो पा रहा तो उसे technical issue है लेकिन उनकी call हम अपने viewers को दिखाते थे MGL पर energy pack से मानगर gas limited और वो 1140 की call खरीदने की आसला दे रहे हैं जो 27 रुपे पर trade हो रही है पहला target 36 रुपेगा होगा और आप 40 रुपे तक expect कर सकते हैं लेकिन standard disclaimer options के trade थोड़े रस्की होते हैं इसलिए आप अपने वित्यस अलाकार को पूछ कर इसमें trade लें वक्त एक छोटे सब्वेक का है जल्द वपस हाजर होंगे दस बजे के खास शो में आपके लिए fundamental drive भी बाजार पलाएंगे एक बड़े market export की voice होगी है अजिते हमारे साथ और भी कही सारे qeids discuss करेंगे के मझाएंगा झाल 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 तो यहाँ पे आप 10,800 और 11,000 के टार्गिट्स के लिए बाई करें 10,400 का जो इसका नेरटम सपोर्ट जोन है उसको फोपलास बना के चलें बट ज़से मैंने बताया धुरंदर ओपनिंग बैट्समेन है स्टेडी भी है और मॉमेंटम जो चाहिए तभी भी अक्सलेरेट कर सकते है तो मारूती सुजुकी मेरा ओपनिंग कॉल रहेगा मारूती सुजुकी 10,800 रुपे के लक्ष अवधी एक महिना खरदारी का ठपा लग चुका है और ये पहला आपके लिए सुपर शियर चार्ट के चेंपियन आपके लिए ये कुछ ने सुझा दिया है तो ये सड़क पे चलने वाली एक गाड़ी और उसका शियर लेकिन कल के महौल कल के मैश बने महौल जो बनेगा जमीन से लेकर आसमान तक बनेगा और उस उन उमीदों को भी हमें मैश करना पड़ेगा जै कोई शियर ऐसा है जो उन उमीदों को मैश कर पाए तो गूट मॉनिंग अपिशिक जी गूट मॉनिंग शरत जी एन कुष जी सो बेजिकली मैं एमदाबाद से हूँ मेरे बगल में ही पाकिस्तन की टीम ठहरी हुई है तो हम रोज पिछे दो दिन से रोज पाकिस्तन टीम को आते हुए जाते हुए देखते है तो उससा हमारा भी यहाँ पर बहुत स्ट्रॉंग है कल की टिकेट्स की बात करें तो बहुत महिंगी है तो उसके लिए कमाना भी पड़ेगा तो इसलिए आज के शो में हम जो दमदार स्टॉक्स लेका है वो साथ से आपको हेल्फुल रह सकते है जै यह बताई कि आपको टिकेट है या नहीं है मेरे पास ठीप और मैंने बेच दी कल की आपने टिकेट बेच दी ठीकेट बात करेंगे इसके बारे में आप शेर बताईए अपना पहला जो स्टॉक है वो है मेरा जुबिलेंट फूट पर तो कल के दिन में हम बहुत सारे लोग होंगे जो घर में बैठके टीवी देखेंगे आराम से देखेंगे तो वहां खाने के लिए हम डेफिरिली पीजा ओर्डर करेंगे तो जो जुबिलेंट फूट का चार्ट मुझे लग रहा है काफी दमदाल लग रहा है अभी अल्मोस्स यह स्टॉक न दिनों से तो यह स्टॉक मेरा पहला स्टॉक होगा आने वाले एक महिने के लिए जुबिलेंट फूट पर सबकी नजर होनी चाहिए कल के दिन में वल्लकप के पूरे सतर में हम देखेंगे कि जुबिलेंट फूट में काफी बाइंग आ सकता है और यह स्टॉक काफी यह और को खरीद रहें पिजा खाते हुए आराम से मैस देखेंगे तो मैच का भी मज़ा हो गया और पिजा के लिए पैसे के इंदजाम भी हो गया और जो बिलेंट फूट में जो ग्रोथ होगी वो तो दर्शकों की होगी हमारे जो ट्रेडर जो दर्शक हमें देख रहे है उनको ले फायदे की बात होईगी अब एक एक बहतरीन ये शुरुबात हो गई है अब चलेंगे न अगले जो कहते हैं कि एक विकेट गिरता है तो जो बैट्समें आते हैं वो है हमारे कोली साब नमबर तीन पे नमबर तीन को मेश करना न मतलब एक बहुत ही काईदे का खिलाडी होना चाहिए जिसके चार्ट भी जवरदस्त हो और ट्रेक रिकॉर्ड भी बहुत सॉलिड हो एक लेगेसी हो और असंकियत यहां से और अच्छे मिल रहे हो कुछ बताइए आपको बतना विराट कोली बताना है अब बड़ा मुश्किल सा यह थोड़ा सा काम होगा आपके लिए यह बिल्कुल और लखिली मैं सीज के लिए तयार भी था देखिए मेरा जो विराट कोली टाइप वन डाउन वाला पिक होगा वो है KPIT टेक अब देखिए हम सब जानते हैं कि IT इंडस्ट्री एक तरफ लेकिन KPIT टेक का स्टॉक एक तरफ जिस तरह से स्टॉक के परफॉर्मेंस रही है मुझे लग रहा है यहां से आने वाले समय में यहां पे आपको और भी उपरी लिवस देखने मिल सकते हैं आप जो अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं यह राइजिंग चैनल है वीकली और यह पिछले डेर साल का चार्ट है इस समय के दोरान आईटी शेत्र में रिवाईवल भी हुआ है फॉल भी हुए है हमें बहुत वोलेटिलिटी देखने मिलिये बट यह एक हैसा स्टॉक है तो स्टेडिली अप ट्रेंड में रहा है और आईटी इस स्पेस में आउट परफॉर्म करते आया है लेगसी भी अच्छी खासी है तो प्रूवन ट्रैक रेकॉर्ड तो है ही यहाँ पर मेरे हसाब से केपी इटी टेक को आप अपना एक मजबूत कैंडिडेट बना के चलें 1235 और 1260 की नियर रिटम कारगेट्स हैं बट मैं यह कह सकता हूँ कि अगर आप इसको लंबी अफ़दी के लिए होल्ड करें तो 1300 तक के लेवल्स भी आपको आने वाले कुछ महीनों में दिखा सकता है तो आपके ट्रिणिंग के लिहाँ से अब 1150 कर लेके चलें तो KPIT Tech होगा मेरा मजबूत पिक्ट KPIT Tech यानि कि आपके पोर्टफोलियों का आपके ट्रिणिंग पोर्टफोलियों का विराट कोहली लक्ष 1235 रुपे अब धी एक महीने का आपके स्क्रिन पर बाई का मोहर इस पे भी अपने लगा दिया है अगले जो बल्ले बाज होते हैं अगर हम करम लेकर चलें तो एक से बढ़के एक धुरंधर आपको लगातार आते हुए दिखेंगे इंडिया के इनिंग्स में इसलिए एक्सपेक्टिशन आपकी जादा होगी लेकिन हमारे प्यारे पूरी के पूरी पक्की है और ये पक्की हमने जो की है उसमें मदद है जै का और कुश का भी है श्रेय सेयर आते हैं अगरे उस में तो चार्ट बोले मोका मोका बताएज कौन सा शेयर मोका बोल रहा है अब तो जैसे स्रेश एलियार 6 उडाते है तो वैसे उडान वाले एक स्टोक है इंडिगो अभी इंडिगो के हम चार्ट देखे तो आज के दिन में भी काफी अच्छा पर्फॉर्मस देख रहा है यहां से 26 के उपर ट्रेड कर रहा है आज के दिन में तो मेरा टागेट पहला रहेगा राउंड 2730 का उसके उपर हम देखेंगे यह स्टोक जाते हूँ इफ क्रोस किया तो इंडिगो का जैसे स्टोक भी काफी अच्छा है मुविं अच्छा पर्फॉर्मस देख अपसाइड में आरे से क्रोस ओवर दिया हूँ है तो यह स्टोक में मुझे काफी बस दीख रहा है अलसो अभी जो वर्लकप चल रहा है वहां भी प्लेयर साएंगे जाएंगे वो डेफिनली फ्लाइट से याएंगे जाएंगे प्लस वेडिंग सीजन आ रही है फेस्टिव सीजन आ रही है चुट्टी आ रही है तो बहुत सारे अभी ओकेशन है तो इंडिगो फ्लाइट बिंग अ लिस्टेर अउनली लिस्टेर कंपनी इस पर हम डिपेंड कर सकते हैं तो इंडिगो वुड बी माइप्रेफर्ट पिक आने फंडमेंटल को अगर हम किनारे कर भी दें तो यह चार्ट भी तो यह इंडिकेट कर रहे हैं कि यह उडान भरेगा डेफिनिटल डेफिनिटली चार्ट में भी काफी अच्छा यह ब्रेक आउट हमने देखा आते हुए फर्स सप्टेंबर के जो हाई से उसको ब्रेक करके अ 5-6% अपसाइट डेफिनिटली दीख रही है एक महिने के अंदर तो इंडिगो वोड बी वेरी गुड पीक अभी के लिए और चार्ट भी आप देखे तो कंटिनुसली अपसाइट देख रहा है आज के दिन में भी अपसाइट देख रहा है सो वालिम के साथ यह स्टॉक ब इंडिगो का भी काम होई है उड़ान भरने का तो बिल्कुल सही मैचिंग की है तो तो यह कई मेरे रताने बैटिंग लाइन अप में जो टॉप खोर खिलाड़ी होते हैं तो फृदा समय जाधा लेते भी है उसके बाद जो खिलाड़े आते हैं थृदा समय कम मिलता लेकिन रन गती को बढ़ाने का प्रेशर उनके उपर ज्यादा होता है कुश के पास दोटेंगे कुश इस करम में अगला खिलाड़ी आपके तरफ से जिसके चार दंदार हैं मौका-मौका की आवाज आरी है टेडर्स के लिए वो कौन सा अगा बताईए तो अभिशेक जो मेरा अगला स्टॉक है वो बिलकुल एक कमबैक किड जैसा है जैसे केल राहूल का भी स्टोरी रहा है फिल्हाल काफी लोगों ने डाउन एंड आउट उनको काउंट कर दिया था लेकिन स्टॉक ने जिसतर से रिवाइवल किया है बिलकुल केल राहूल के रिवाइवल के बिलकुल सिमिलर है वो है वी इप इंडस्ट्रीज आप देखें स्टॉक में बहुत ही शार्प फॉल आया था और साड़े पाथ सो के पास चला गया था ये करीब मार्च के आस पास लो स्टेडी अब अगर आप देखें तो स्टॉक जो अपना 50-day moving average है उसके पास इतने बखुबी सपोर्ट लेके इतना शांदार rebound दिखा रहा है जैसे कि केल राहूल की सेंचुरी और 9P7 जो इन्होंने रिसेंट्ली मारे वैसा performance रहा हो अब आने बाले समय में भी यह उमीद है कि केल रहूल का भी performance जारी रहेगा और VIP का भी performance जारी रहेगा क्योंकि वो lean patch जो है वो अब यहां से खतम होता हुआ नजर आ रहा है fresh हमें लग रहा है कि यहां से टेक मिलेगा on the entire perspective of the share यहां से अगर आप buy करना चाहें तो यहां पर जो targets है मेरे फिर उपर के हैं 725, 750 के levels में लेके चलूँगा expectation ज़ादा है रंगती भी बढ़ानी है और top loss जो है यह मैं 75 का लेके चलूँगा तो VIP रहेगा मेरा comeback kid रंगती बढ़ाने के लिए भी और अच्छा खासा जो momentum है यह लोटते हुए दिख रहा है उस लिहाज से भी VIP, केल राहूल वाकिए VIP हैं वो और जिस तरह का production हाल फिल हाल रहा है उससे तो निश्य तोर पर क्यूंकि आप देखिए 6 मारने के बाद कोई सा अपले निराश होता है केल राहूल बैट लेके घुटनों के बल बैट गए कि एच्छा मैं चोके मारता उसके बाद चके मारता उसके बाद मैं संचुरी पूरी जाती ति निराशा थी 6 लग जाने की और यह केल राहूल कर चुकते हैं वेरी वेरी स्पेशल VIP अब जै आपका अगला प्लेयर कौन सा है जिस पर क्लास भी है चार्ट भी जबरदस्त हैं और पैसे बनाने की भरपूर गुंजाई शगले एक महिने के लिए बताइए तो मेरा जो अगला स्टॉक होगा वो रिजंबल करेगा राउंड रविंदर जड़े जाको विकाज अल्दो यह जब चलते हैं तो बहुत अच्छा चल जाते है अल्डाउंड है तो एवरी टाइम यह स्टॉक यूज होता है तो वो का रेडिको खेतान जैसे हमने पीजा ओडर किया तो उसके साथ बहुत सारे लोग पार्टी भी करेंगे साथ साथ में तो रेडिको खेतान बूट बीए वेरी गूट बाई फॉलिंग टेंड लाइन का यहां पर ब्रेक आउट दीख रहा है डिमांड जोन पर काफी स्टॉंग वाल्यूम आया था प्लस यहां से 200 और हर मुविंग एवरेज का जो कंजेशन होता है उसके उपर अभी ट्रेट कर रहा है तो आइगेस रेडिको खेतान बूट बीए वेरी गूट पीक अने वाले दिनों में बारास तो साथ के अराउंड अभी ट्रेट कर रहा है तो रेडिको खेतान बूट बीए भाई फोरे वन मन्थ टाइगेटों का 1-3-3-5 का इंट्रेस्टिंग बात आपने कही है लेकिन जो क्वेशन आता है कि अब जो है मिडोवर्स में हार्तिक पांडिया कौन है जहां पर सबसे आदा मैक्सिमम इंपाक्ट पेर दिखेगा अभी शेग क्यों ये क्या होती कि मैच को जीतने में हारने में बहुत एक थिन लाइन रहती है और ऐसे प्लेयर्स होते जो मैच को जो एंड तक लिके जाते हैं कौन से स्टॉक हो गे जो आपको एंड लाइन पार करवाएंगे कौन से है हार दिक पांडिया के अभी शेग तो इस पर जरूर फोकेस रखेंगे हारदिक पांडिया खोजते हैं जय तो गुजरात के हैं तो गुजरात वाले कनि visão रविद्धिया को होगया दूसरा connection हारदिक पंडिया का हो गया तो जैसे ही जाना बेहता रहेगा जै अब आपने रवंदर जडिया तो खूज दिया कि अच्छा है ट्रैक कोई भी हो स्लो हो, स्पिन हो, फर्क नहीं पड़ता है आते फटाफट अपने उवर डालते हैं utility player है और बैटिक में भी कमाल करते हैं थोड़ा सा फ़र्म होला, हलका सा धीला चला है लेकिन player ला जवाब है हारदिक पंडिया, थोड़ा सा मुश्किल है match कर पाना आपके लिए हारदिक पंडिया का हम देखे तो वो T20 में भी काफी अच्छा है, captain की तर पर भी काफी अच्छा है, allrounder के तर पर भी काफी अच्छा है तो वैसा ही मेरा यह stock रहेगा torrent power का क्योंकि match हो ना हो stadium में हम जाए, घर पे बैटे, हर जगा power हम use definitely करेंगे tv हो, fan हो, lc हो stadium की lights हो, या stadium के fans हो हर चीज में power use होगा और हमदाबाद में torrent power जो है जहाँ पर stadium की lights भी use होती है so torrent power would be हर्दिक पंड्या वाला पी so torrent power all time high के level पर चल रहा था आज दिन में थोड़ी सुस्ती रिखा ही but overall मुझे लग रहा है वापीस ये uptrend में जा सकता है target हम रखेंगे तो 785 का target हम रखे चल सकते है torrent power पर ascending triangle का breakout आ रहा है all time high level के उपर जब breakout आएगा तब ये stock वापीस से strong चलेगा जैसे IPL जीता है था हार्दिक पंड्या ने मौका मिल लेके बाद so वैसे ही ये stock काफी trophy जीता सकता है investors को traders को so 785 would be a target within one month और ये stock हम देखें तो हर moving average इसके उपर चल रहा है golden crossover के उपर चल रहा है so it would be a very good pick for short term trade ठीक है तो हार्दिक पंड्या power hitter तो torrent power ये जै की तरफ से कुछ अब जब आखरी के overs आ जाते है तो जिम्मेदारी होती है batsman की कि उसको ना रफ्तार इतनी बढ़ा दें कि safe zone में चले आए बिल्कुल अलाको विवान जैसे उड़ते है तेजस वाली जो रफ्तार होती है वो आली ऐसा कोई share आपके list में है पस आपका कहना हुआ और हमारा stock select करना हुआ marriage stock का नाम भी इंसिडेंटली तेजस नेटवर्क ही है तो आप देखे तो चलांग इसने लगाई है लेकिन इसके बावजूद हमें लग रहा है कि यहां से बहुत अच्छा upside इसमें अभी भी बाकी है consolidation का एक range है जिसके आसपास चल रहा है इतनी लंबी चलांग लगाने के बाद लेकिन अब यह वो तेजस वाली जो jump है वो लेने के लिए फिर से ready हो रहा है मेरे साब से यहां पे आप बिल्कुल एक position consider कर सकते हैं इसमें भी target सोड़े ऊपर के रहेंगे 930 और 970 के और 850 जो है इसको मैं अपना सॉक्ष लेके फिलूँगा ठीक है तीजस नेटवर्क्स चाड़ जांदार कमाई शांदार चाड़ बोले मौका मौका लक्ष 930 उसके बाद 970 एक महिने में आपको इलक्ष हासिल होते वे दिखेंगे समय थोड़ा सा कम रह गया और कुछ और प्लेयर्स को उन्हों जगह देनी है जो बहुत स्पेशल हैं टीम इंडिया के लिए और आपके ट्रेडर्स वाली टीम के लिए जै बताईए आपके जो खिलाडी बचगे हों यहां पर भी काफी स्टॉंग बाइंग दिख रहे है तो यहां से मुझे दिख रहा है यह स्टॉक में वापीस से बाइंग आएगा और अराउंड 3.49 के वहां पर जाके यह स्टॉक को रेजिस्टन्स फिस्क मिलेगा तो मुझे लग रहे है 3.49 वोड़ टारगेट फर वन मंथ यह स्टॉक काफी कंपरिटिवली लेमेंटरी या इंडन होडल के कंपरिटिवली जादा चला नहीं है तो रॉयल अर्किट वोड़ बी माइ प्रेफर्ट पीक फर वन मंथ और यहां भी थोड़े थेह रहा है जहाँ फ्लेयर भी थेहरेंगे है तो यह स्टॉक रहेंगा दुसरा इंडन है जो लोग वहां पर देखेंगे तो नजारा टेक वुड बी माइ प्रेफर्ट पीक, टागे अरॉड नाइन वन टेन का रखेंगे, हम यहां पर मुझे दीख रहा है तो वॉल्यूम काफी बर्स बनके आ रहा है, और अल्सो जब सपोर्ट लाइन है, उसके उपर कंट्यूलिसीर टेड कर रहा है, हर 21 दे मोवि काफी स्टोंग आ रहा है, और बड़े इंवेस्टर्स का यहां रुजंग भी अच्छा आ रहा है, तो नजारा टेक वुड बी माइ प्रेफर्ट पीक, 9-1-10 का टागेट रखें, हम एक मेने के लिए 10 के सकते हैं, ठीक है, नजारा टेक जै की तरफ से, और कल स्टेडियम का जो नजारा होगा नो बहुत खूबसूरत होगा, नीली जर्सी हैं आपको चारो तरफ दिखेंगी, और रॉयल अंदाजम हार्ट इटिंग कल मैदान पर उतरेगी, दो जीत के साथ, कॉन्फिडेंस बिलकुल हुचाई पर है, और हम किसको हरा किया हैं, औस्टेलिया को पहल जारे लगते रहेंगी, तो कुछ आप से निए गोजारिश है, ऐसे शियर बताइए, जो कमसकम जिसमें इंडिया कुछ नाम का भी कनेक्शन हो जाए, और आपकी जो दोनों खिला रही हैं, और दोनों के नाम ले लीजे अब जो एक सो इंडिया है और दूसरा है भारत, तो मेरा जो पिक है वो है भारत फोर्ज, मैं कहूंगा ये बिलकुल हमारे जस्परित भुम्रा जैसे डिपेंडिबल कैंडिडेट है, बहुत ही शार्प रनप, साड़े साथ सो रुपे से अगर आप देखे तो में में साड़े स जरी की वज़े से, वैसा एक छोटा सा डिप इसमें भी आपको देखने मिला है, जहां पे स्टॉक हो, हजार लेवल, हजार पचास के आसपा स्लिप हो गया था, पट जो कमबैक किया है, इसने भी बहुत शांदार है, यहां पर आपके क्राउंडिंग बॉटम का लेकिन वो इसके लिए, क्योंकि इसका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही एक्सेप्शनल है, और रिसेंटली आते ही, जो से पर्फॉर्मेंस दिया है, वो भी बहुत अबरदस्थ है, स्टॉक ने अपने 20-day moving average को बहुत ही जल्दी फिर से रिकाप्चर कर लिया, जैसे कि जस्व बिल्कुल ही undeniable रही है, लेकिन टीम में जगा बड़ी last minute मिलती है, वो है किरलोसकर oil engine, इसको आप देखे हैं, तो करीब जून mid last year, ये शेर चलता था 110 के आसपास, आज भाव है 500 का, तो जिस तरह से अश्विन हमारे number one spin bowler है in the world, लेकिन टीम में जगा नहीं मिलती है, वै अजय ने काफी बार इसको डिसकस किया है, तो ये एक stock है, जो आप बिल्कुल अपने radar पर रखे चलें, इसने out performance का जो scope है, यहां से भी काफी अत्ता बनता है, तो किरलोसकर oil engine, मेरा Ashwin candidate रहेगा, 565, 580, ये दोनों मेरे targets रहेंगे, इसमें नेर टम के लिए 525 को में मेरा stop loss लेके चलूँगा, और इसी के साथ हवारी जो team है, ये भी पूरी हुई है, and I think it's a very accomplished and a very reliable team. गुष्ट के 6 share, जैके, और ये share जो भी है, विजे करवाएंगे आपकी बाजार के खेल में, और कल ground का आप छोड़ दिये, वो team India समाल लेगी, और आश्वस रही है, जो form है, जो महौल है, जो उत्सा है, वो सब कुछ हमारे पक्ष में, देश में वर्ल्ड कप हो रहा है, last time हमारे देश में जब हुआ था, हम नहीं जीता था, कब हमारा ये, लेकिन ये खेल आप जीतेंगे, एक बार आपके लिए पूरा का पूरा हम summarize कर देते हैं कि कौन-कौन से खिलाडी आपके team में आज है, ये हमारा बारवा खिलाडी है, ये कह सकते हैं कि कहते ही चर्शा मनी आता है, लेकिन ये चर्शा में लेकर आए हैं इसको कुछ, चलिए एक बहतरीन शू, चार्ट बोले मोका मोका और ये कमाल के class, ये stocks हैं जिनके charts में गजब का दम है और आपको दम दिखेगा अगले एक मेहने में और निश्ची तरपर आपको बढ़े मुनाफ़ा कमा कर देने कि शमता रखते हैं, कुछ और जय, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया आज समय देने के लिए और ये तमाम share हमारे दर्शकों को सुझाने के लिए बहुत शुक्रिया आपका बड़ा मजा है, ये आज ही आपसे बातशीत करके और इश्यो करके, शरत आपको बहुत शुक्रिया, ये बहतरीन टॉपिक आज चुनने के लिए, और मार्केट गप्षप के इस अडिशन में फिलाल इतना ही, लेकिन आप बने रहे एटीनो सुधिश के साथ, नमस्कार. अच्साल के बने आपको बने रहे एटीनों इससी अजिशन में फिलाइब से लिए इंडीप झाल से वाईब ऑपको बंड़ा सी आपको बने भी आप साथ, वाईब आपकोंगा फिलाफंस तले आपकोंगा सुपँश। झाल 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 अमेरिका में इस्टॉक में बड़ी वरोत्री के बावजूर कच्छे थेल में थेजी भरकरा ग्रेंट कूल का बहुत 87 डॉलर के करीब पहुंचा अमेरिका में उत्पादन भी रिकॉर्ड उचाई पर एमसी एक्स पर अंठावन हजार के पार निकला सोने का भाव कॉमिक्स पर 1885 डॉलर के उपर डॉलर इंडेक्स और टेनियर बॉंड इल में भी टेजी से मिल रहा है सब्वोर्ट चांदी में 450 रुपए से जादा की मजबूती एमसी एक्स पर उनहत्तर हजार 500 रुपए के उपर भाव कॉमिक्स पर चांदी सबाब 22 डॉलर के करीब बेस मेटल्स में बेह सीमी दारे में कारवार कॉपर हलकी तेजी के साथ 700 रुपए के उपर हल्डी और जीरे में आज दिख रही है तेजी जीरा का बाइदा 55,000 तो हल्डी 13,000 के उपर धनिया हलकी नर्मी के साथ 6,700 रुपए के नीचे गौर में सीमी दारे में कारवार गौर गम का बाइदा 11,300 रुपए के करीब गौर सीड का बाइदा 55,500 रुपए के पास मंडियों में गौर की आवक बढ़ी लेकिन क्वालिटी को लेकर चिंटा बाजार में लगता दूसरे दिन कमजोरी निफ्टी सौंग से ज़ादा गिर कर 19,700 के पास HDFC बैंक, ICC बैंक और SVA की कमजोरी से बैंक निफ्टी करीब 4 सौंग टूटा स्वारत है आपका मुनापे की मंडी में जहां हम आपको कमुनिटी मार्कर की तवाम बड़ी खबरे बताते हैं साथी आपके लिए ट्रेडिंग कोस विलेकर आते हैं आज हमारे साथ पांच मेमान है भुपेश शर्मा है टेकनिकल एक्सपर्ट है विका नेर से अमिस सजेजा है मोतिलाल उसबाल से तरुम ससंगी है सिल्क रूट से मेरेंड वकील है पाराडाइम गबोनिटी एडवाइजर से और करमर्ज सद्री है अब आंस ग्रूप से आप सभी मेहमानों का इच इन आउस सदेश पर स्वागत है सबसे पहले टॉपिंट कबरे आपको बता दे गोल्ड और सिल्बर में आज अच्छी तेजी दिख रही है जिस तरह से यहां पर बॉंड इल्ड और डॉलर इंडेक्स में आज नर्मी दिख रही है उससे भी यहां पर सपोर्ट दिख रहा है कच्छा तेल लगतार तेजी का रुख है यूएस में स्टॉक में भारी बढ़ उतरी हुई है और यूएस का जो उत्पादन है वो भी रिकॉर्स तरोपर पहुँच चुका है ब्रेंट कूर का बहुत 87 डॉलर के बहुत करीब है नैच्रल गैस 277 डॉलर के आसपास MCX पर और नायम एक्स पर सबाद 3 डॉलर के करीब करोबार कर रहा है कौपर 700 डॉलर के ऊपर है चीन में एक और रहत पैकेज की उमीद से यहां पर सपोर्ट मिल रहा है जीरा 55,000 के उपर पहुच चुका है भाव अब तेहारी मांग बढ़ने के उमीद से कीम्टों को सपोर्ट मिल रहा है हल दी 13,000 के उपर 1% की तेजी धनिया पर दबाव है हल की नर्मी है 6,700 रुपे के नीचे गौर्सीट और गौर्गम आज बहदी सीमीदारे में कारवार हो रहा है गौर्गम है 11,300 के आसपास और गौर्सीट का बायदा है 5550 के आसपास चले लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कच्चे तेल की क्योंकि कच्चे तेल पर कई सारी एहम ख़बरे आई है एक तो यूएस का जो उत्पादन है वो रिकॉर्ड लेबल पर पहुंच चुका है 1.32 करोर रोजाना उत्पादन यूएस का हो चुका है पिछले हपते यूएस का जो कुरूड का स्टॉक था उसमें भारी बढ़ोतरी देखने को मिली है उसकी वज़ा यह है कि कम रिफाइनिंग और इंपोर्ट बढ़ने से कुरूड का स्टॉक बढ़ा है सौधी बाजार में इस सीरतर लाने के लिए भी हर कदम उठाने को तयार है और रूस ने भी इस की तरफ से बयान आया है कि वो फ्यूल एक्सपोर्ट में राहत देने की सूच रहे है सबसे पहले बिरेंट सर क्या लग रहा है आपको कच्चे तेल की चाल यह कैसी दिख रही है क्या वापस से नब्दे के ऊपर ब्रेंट क्रूड का भाव जा सकता है क्या यहां से तेजी आपको दिख रही है फिलाल एक तो इसराइल कंक्रेट का थोड़ा रिस्पी में उसमें आना जाए है तसरी बात यह है कि अमरेका की इंवेंटरी तो काफी लो है 40 यह लो पे को सेंक्षिन के बारे में दूसरा रूस ने भी सीब और डिजल एक्सवर्ट के थोड़ा रिल एक्सेशन दिया है वो भी थोड़ी अच्छी बात है टेंपररी है समान सकते है कि नैमेक्स के हिसाफ से कुरूड का रेंज 77 से लेके 85-88 होना चाहिए यह इस्राइल कंफिर्ट अगर बढ़ता है एसकलेट होता है तो जरूर यह वापस 90 जाएगा वाट फिलान तो कोड़ वार कॉमेंटिटी बनी हुई है वहां से जिस तरह की खबरे आएंगी इस्राइल और हमास उसके हिसाफ से कुरूड परसर होगा लेकिन जो इस्तिती बन रही है कि सप्लाइ बढ़ाने की लगतार कोशिस US की हो रही है वो रिकॉर्ड उत्पादन वहां पर हो रहा है विनेजुला से बाची चल रही है पावंदी में धील देने की तैयारी सप्लाइ बढ़ाने की तैयारी चल रही है भुपेज जी क्या करना चाहिए कोई ट्रेड बताईए आज के लिए क्रूड में किस तरह का अगर आप्शन में कहाँ पर नजर रखे कॉल खरीदें अपूट खरीदें आज जी नमश्कार सर प्रूड ऑईल की बात करेंगे तो प्रूड ऑईल का चार्ट का इस तरह अभी भी नेगेटिव ही बना हुआ है और अच्छी गिरावट हमने कल और परसों दौनों दिन के क्रेडिंग सेशन में देखी आज बजार गयाट के साथ पुला है तो मुझे उम्मी है तो बजार हो सकता है कि दुपेर के बाद इसमें गिरावट देखने को मिले साथ अजार या साथ अजार के आजपास को कुरूड जहां भी मिलता है वहां विक्वाली करनी चाहिए फ्यूटर स्मिट और साथ अजार पचास के उपर का स्टॉप लॉस लगाना चाहिए नी अमी जी आपसे मेरा सवाल था जी नमश्कार देखे जो आपने फंडमेंटल फैक्टर फिलहाल बोले इसमें एक मैं आड करना चाहूंगा कि हालक सप्लाय तो जादा होई रही है जो यूएस की है 13 मिलियन के उपर पहली बार पेंडमिक के बाद पहुंची है उनकी सप्लाय Secondly, Demand Destruction की भी Possibility पिछले हमने हफते हमने देखी थी जब Gasoline फोर वीक का जो rolling average था वो करीबन 25 साल के लो पे आ गया था या week on week भी 8 million barrel का ही Demand Gasoline में देखने मिला था जो भी एक 23 साल का लो था तो कहीं न कहीं 95 डॉलर से 100 डॉलर के करीब जब prices पहुंची थी ऐसा लगता है कि market ने अपनी ceiling hit कर दी थी जिसके बाद एक बड़ा decline देखने मिला है market जरूर एक pause पे आया था एक उचाल देखने मिला था हफते की शुरुआत में इसराहिल और हमास के conflict के वज़े से लेकिन क्योंकि ground पे supply disruption फिलाल नजर नहीं आ रहा है इसके चलते selling resume हुई है मैं मानता हू कि यहां पर उचाल पर बिक्वाली करना सही रहेगा short term basis 7,010 के करीब में futures में selling की सला देना चाहूंगा 7,090 के आसपास का stop होगा downside में मेरा मानना है कल रात को जो lows देखे थे वो देखने मिलेंगे 6,888 के करीब इसी चीज़ को अगर options के थूप ले करना चाहें तो 7,000 का put लिए जा सकता है 100 के करीब जो फिलाल अभी 120-25 के आसपास चल रहा है डिप पे बाइंग करें 70 का stop लें और upside मे 160 तक के target लिए जा सकते है या तो आप 7,000 के ऊपर इसे बेचे या put के जरिये भी जा सकते है market volatile है तो बेतर यह होगा कि options के साथ जाए 7,000 के strike की put आप करीज सकत थे उस वेज़से bond deal में थोड़ी बढ़ोतरी भी लेकिन अब हलकी यहाँ पर नर्मी भी दिख रही है 4.66% के आसपास है और dollar index लेकिन 106 के ऊपर वापस से टिक गया है क्या लग रहा है आपको किस तरह की चाल gold silver के दिख रही है अलाकि आज के सत्र में तेजी है लेकिन यह पर गोर्ड एक्सो चालिस के प्रीम में भी रहा है क्योंकि वहाँ गोर्ड इंपोर्ट के कोटा रिस्ट्रिट किये गए है थोड़ा कुछ किबिटल कंडोल भी आया है रशिया में वापिस चाइना में भी offshore accounts बंद किये गए है तो वो भी indirect capital control है यह सब देखते हुए मुझ क्या है आप बता है लेवल्स अमीजी आप से मेरा सवाल था जी शॉट टम बेसिस गोल्ड में में संतावन हजार नौसो के करीब बाइंग के सला देना चाहूंगा फिफ्टी एट्री फिफ्टी आट्ना हजार तीन सो पचास का टार्गिट होगा इस टेट के लिए 5700 का पर खरीदे 100 गोल्ड और 58 350 के लिए बुपेश जी आप चांदी में बताए किन लेवल्स का ध्यान रखे क्या टार्गेट क्या स्टॉप्रोस है चांदी में अगर तो अगर तुलांत मां कद्यान करें गोल्ड और सिल्वर का तो मुझे लगता है कि सिल्वर का बजार अगर रिलेटिव स्टेंट के साथ से देखा जाए तो काफी नेगेटिव है और मुझे लगता है कि 70,100 या 70,200 इसका लगाता और बना रहना चाहिए उपर में सप 69,000 के करीब और 68,000 के करीब बेखने को मिलेगा यह भी है चांदी का भूपेज जी का भूपेज जी को लग रहा है कि 79,310 पास आपको चांदी बेचे नीचे 68,850 तक आ सकता है चलिए वक्त हो गया ब्रेक का ब्रेक के बाद आगरी मार्केट की और बेसमिटर्स की बात करे झाल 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 उन्से नतीजों पर विस्ता से बात करिए कर दो कर दो कर दो उंद प्रोबजर कर दो प्रूप तो मियाक क्या कर दो कर दो झाल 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 स्ट झाल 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 तो झाल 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 बाजार में लगतार दूसरे दिन कमजोरी और आईटी शेर उसे दबाब गाइड़स घटाने से इंफोसिस का शेर धाई परसेंट टूटा शेर निफ्टी का टॉप लूजर लेकिन एचसेर टेक में दो परसेंट की तेजी मार्जिन और मुनाफिक के अच्छे आकरे UBS के बड़े डाउन ग्रेट से SBI में करीब 2% की गिरावट UBS ने बिक्वाली की रेटिंग के साथ लक्ष घटा कर 530 रुपई किया Bank of Varoda, Canada Bank और Bank of India में भी 1.5% की गिरावट अच्छे नतीजों से Angel One के शेर में करीब 5% का उच्छा सितंबर तिमाही में कंपणी की आई और मुनाफिक में 40% की शांदार बढ़ूत HDFC AMC में करी 5% की तेजी के साथ कारोबार सालाना अधार पर आई में 18% और मुनाफिक में 20% का उच्छार राइट्स और इरकॉन के शेर में 5-6% की एक्सप्रेस तेजी सरकार ने दिया नावरतन का दरजा IRFC और रेल टेल में भी आक्शन फिर से जोश में ITI का शेर करीबद 14% की तेजी के साथ 268 रुपई की रिकॉर्ड उचाई पर 8 सेप्टेंबर से किस तर से शेर हुआ डबल इस स्वागत है स्टॉक्स फटाफट में जहां पर हम उन तमाम स्टॉक्स और सेक्टर्स के बारे में चर्चा कर रहे हैं जहां पर आक्शन देखने को मिल रहा है और आक्शन भराब अजार भी है क्योंकि कमजोर शुरुवात के बाद जिस तरीके की रिकवरी है और भी बढ़ती भी दिख रही है निशले सरों से करीब 100 अंग सुधरता हुआ आपको निफ्टी दिख चुका है और यहां पर निफ्टी बैंक की बात करें तो 230 अंकों की कमजोरी रह गई है निफ्टी बैंक में हाला के कुछ ऑटो काउंटर्स में जबरदश जोश है टाटा मोंटर्स मारुती सुजुकी निफ्टी के टॉप गेनर्स में शामिल है वही आई टी में बिकवाली जो है वो जारी है पर बैंकिंग स्पेस पर फोकस करेंगे अब और आपके लिए एक एक्स्क्लूसिव खब डेटेल आइए जानने के लिए चलते हैं हमारे समवादाता प्रकाश प्रेयर दर्शी के बास प्रकाश पताएए क्या कुछ एक्स्क्लूसिव जानकारियां है आईडी बी आई बैंक विनिवेश को लेकर कि अगले महीने तक IDBI Bank के लिए जो prospective bidder हो सकते हैं जिनके लिए fit and proper test को अंजाम दिया जा रहा है वो जो प्रकिरिया है वो पूरी हो जाएगी और उसके बाद IDBI Bank की जो अपचारिक विनिवेश की प्रकिरिया है उसकी शुरुआत की जाएगी इसके लावा जो final due diligence है उसके शुरुआत होगी क्योंकि RBI की screening के बाद इस प्रकिरिया की शुरुआत होगी और उसके बाद जो prospective bidders हैं जिन्होंने interest दिखाया है उनके लिए जो virtual data room है वो open किया जाएगा ताकि उनका जो access है वो IDBI Bank के जो secret data है उससे हो पाए साथी साथ सुत्र हमें इस बात की भी जनकारी दे रहे हैं कि IDBI Bank का जो transaction है वो काफी complex है पहली बार इस तरह का विनिवेश सरकार कर रही है लिहाजा हर तरह के factors को ध्यान में रखा जा रहा है आगे बढ़ने से पहले और इस बात की संभावना जताई जा रही है जैसा कि हमें source बता रहे हैं कि चालू वित्वर्श के आखरी तिमाही के दौरान IDBI Bank के लिए जो financial bids है वो सरकार invite कर सकती है तो यह काफी important development है अगर आप IDBI Bank के विनिवेश की बात करें सुत्र हमें इस बात की भी जनकारी दे रहे हैं कि करीब 4-5 कंपनियों ने जिसमें कोटक महिंदरा बैंक भी शामिल है उसने EUI फेज के दौरान IDBI Bank के लिए दिलचस्पी दिखाई है और सरकार को इस बात की उमीद है कि financial bids के दौरान भी कंपनियों की तरफ से काफी दिलचस्पी देखने को मिलेगी जहां तक IDBI Bank के विनिवेश का सवाल है काफी important development जो है वो देखने को मिल रही है बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाष यह पूरी exclusive जानकारी हमें देने के लिए तो IDBI Bank से जुड़ी exclusive ख़बर और आदित एक बाग क्विकली आप से इस पर टेक लेना चाहेंगे क्योंकि देखे जबरदस्त आक्शन तो हमने इस काउंटर में अल्री देख चुका है कैसे देख रहे हैं आप IDBI Bank को फिलहाल चार्ट्स पर और इन सतरों पर क्या कुछ ट्रेड या इन्वेस्टिंग के मौके हैं प्रिश्टी कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट लेकिन थोड़ा सा लॉंग टर्म व्यू रखना पड़ेगा पचतर रुपय का एक रेजिस्टन्स है स्टॉक पे अगर पचतर रुपय को क्रॉस करके स्टॉक इसके पर क्लोज करता है तो फिर एक अच्छी केजिया में देखने मिलेगी राउंटिंग बॉटम पाटन से ब्रेक आउट आएगा पचतर रुपय के ऊपर और तब लक्ष जो थोड़ी बहुत हमें देखने में देती शायद कंटिंगी हो सकती हाने वारे दिन अपर लेकिन ही बार मार्केट पर नजर डाल लेते हैं बहुत ही अच्छी रिकावरी आ रही है बाजार में निफ्टी उन्नेस जार साथ साथ सु साथ के पास है और बैंक निफ्टी भी अच्छी तरह से अच्छी तरह से आटो इंडेक्स देखे लिए लिए तो यहां से अच्छी रिकावरी जो कि मार्केट को सपोर्ट कर रही है इस बीच लेकिन आगे पड़ते हैं और ऑप्शन की रणीती एक बार समझ लेते हैं रुचित से हमारा संपर्ख तो नहीं हो पा बांक में 1460 का कॉल ओप्शन खरीने की वो सला दे रहे हैं जो कि इस बीच 32 रुपए के आसपास है टार्गेट देख रहे हैं 52 का और जो स्टॉप लॉस है वो 20 रुपए का देख रहे हैं यह है इंडेसेंट बैंक में कॉल खरीनने की रहे इस बीच SGFC Life के नतीजे आ चुके हैं निफ्टी कंपनी मुनाफ़ा 377 करोर इस वक्त आ रहा है और 15% की बढ़त मुनाफ़े में देखने को मिल रही है स्टॉक हरे निशाम में शांदार टेजी 10% उपर इस वक्त कारूबार कर रहा है यह निफ्टी कंपनी के नतीजों का हम इंतजार भी कर रहे थे और मुनाफ़े में शांदा बढ़त अभी फिलाल मुनाफ़े का एक पहला फिगर आ रहा है एक एक करके नंबर्स पर हम और चर्चा करेंगे लेकिन यहां पर एक ब्रेक के लिए रुखते हैं ब्रेक के बाद इस नंबर पर और अपडेट लेंगे झाल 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 आपका फिर स्वागत है स्टॉक्स फटाफट में पर चलिए अब आपको वक्त हुचला है बताने का धेर सारी ट्रेडिंग रननीतियां और पावर प्ले स्टॉक्स प्ले चाहिए गट पर चाहिए ल झाल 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 1440 टागेट होगा 1520 का दुसरा बाई है जी एन फसी पर जहां पर एक रेंज ब्रेक आउट वाट वाइज स्टॉपलोस होगा 625 टागेट होगा 675 ठीक है तो जी एन फसी और इंडेसेंट बैंक में खिरदारी के सला अधित यापकी तरफ से दो स्टॉक्स कौन से होंगे कुझा पहला बाई रेक्मेनेशन डीमाट के स्टॉक पर एगा थाफी एक अच्छा मोमेंटम है फ्मसीजी कंजी में अच्छा मोमेंटम प्रिया यहां पर 4100 का टागेट लगा है 3100 का स्टॉप लगा है डीमाट बाई रहेगा दूसरा स्टॉक चंबल फटिलाइजर अगर आदेती की तरफ से पर नितलीश अब आपके पास आना चाहेंगे और समझेंगे बताइए कौन से स्टॉक्स आपके रडार पर हैं लेक्र में मैं बाल प्रिस्न इंडस्री के साथ जाना पसंद करका बाल पर इंडस्न इंडस्री में निखिए तो कापी बड़े गंसर रिश इसके उपर निकलता है तो हम लोग बड़ी तीजी के लिए तेयार होंगे पच्छी सो अशी का स्टॉक्स अपर में पहला तारिकन हम लोग शबी सो पचास का रखेंगे लेकिन इस लेवल को भी ख्रॉस कर देता है तो हम लोग पठाइस सो तक के भी लेवल को एक बार के ल तो बू वाला सिच्वेशन फुड़ा सा निराथ को नीम महीं देता है तो डफिनेटली में इस सटॉक के सचाना पसंद पूर तला नितिलेश की बालकृष्न इंडस्ट्रीज इनस तर उपर ट्रेट के लिए बहतर लग रहा है यहां पर दजर रखें लेकिन ब्रेक में जा मार्जिन बिना बदलाव के 26.2% पर बरकरार सॉल्वेंसी रेशियो में कमी आई है वैल्यू ऑफ न्यू बिस देखेंगे महाँ पर 4% की बढ़ात देखने को मिली है नेट प्रीमियम आये में भी बढ़ात है करीब 14,756 करोड के आंख्रे आया है नेट प्रीमियम में तो य कंसुम मुनाफाद देखने को मिल रहा था तो और अगर बात करेंगे तो नंबर्स में कुछ जो नंबर्स हैं मार्जिन के फ्रेंड्स पर अगर देखेंगे तो वो थोड़े अनुमान से कम दिखाई दे रहे है और जब ये VNB के मार्जिन आये हैं उसके बाद हम देखने ह एक परसेंट नीचे अब HDFC Life का स्टॉक आ चुका है इस पर एक बार राय ले लेते हैं आज़े ते HDFC Life नतीजे आये थोड़े तो स्टॉक सपाथी कारूबार कर रहा था लेकिन अब जैसे नंबर्स आ रहे हैं स्टॉक में वीक्नेस आ रही है क्या और करेक्शन देख रहे ह है तो अगर आपके पास शॉर्ट पोजिशन है तो आप वह स्टॉक लागा है इसमें 622-623 का वहां पर एक रेजिस्टेंस है अंडेट डियमें भी इसके बहुत एक मेजर रेजिस्टेंस इसे काम कर रहा है जब तक उसके उपर ट्रेड नहीं करता है अंडेड डियमें के जो है वो बढ़ती भी दिख रही है और जो वीकनेस है वो बरकरार भी रह सकती है बट इस बीच रिकावरी की बात करें तो मार्केट पूरी तरीके से रिकावर करता हुआ नजर आ रहा है जहां पर उननिस हजार साथ सो पिच्छासी ये स्तर आप देख रहे हैं निफ्टी बैंक भी और इसको लीट करते हुए दिख रहे है दिगज बैंक जैसे एच्टी एफसी बैंक में अब अभी एक स्पाइक आते हुए जरूर देख रहे होंगे और इंडिसिंट बैंक जो है निफ्टी को लीट जरूर कर रहा है करीब धाई परसंट की यहां पे मजबूती ह देखे कुछी समय में भारे निशान देखेंगे हम निफ्टी फिफ्टी में आज की जो रिकवरी है जो नेगटिव ग्लोबल क्यूस थे साथ ही आई-टी में कम्जोरी का जो इन था वो पूरी चीजे फैक्टर इन करता हुआ बजार आगे के लिए या अगले हफते के आज का जो रिकवरी है काफी स्ट्रॉंग इंडिकेशन है और मेली बैंकिंग नीम्स में अगर हम देखे जो गाप डाउन भी था तो एक डाउन डेगरेट के वज़े से एस्वे और एक्सेस ने गाप डाउन किया वहाँ पर भी एक रिकवरी शुरू हो रही है बट इंडस के उपर टिकेट आएंगे तो अपसाइट 20,200 ओपन ही है अभी है तो शांदा रिकवरी बाजार आ चुका है हरे निशान में उन्नेस जार आटसो के लेवल के पास अब बाजार आते हो दिख रहा आप देखना होगा कि अगर उसके आस-पास होता है क्लोजिंग तो फिर अक्टूबर तक पूरा विश्व वर्ड इन्वेस्टर वीक मनाता है और हमारा भी यही प्रयास रहता है कि हम अपने दर्शकों को सतर्ख करें और निवेश के लिए और जागरूख रखें इस सिलसले में HSBC Mutual Fund के CEO कैलाश कुलकर्णी से समझने कि हम कोशिश करेंगे कि निवेश केतना सुरक्षित है अचलिए थोड़ी टेखनिकल दिक्कत आरही है उनसे हम समपर्ख वापस से जोनने के कोशिश करेंगे तेंगे वापस से चलिए मार्केट पर आते हैं और काफी शानदा रिकावरी इस वक्त बाजार में नितिलेश अगर उन्नेस अजार आ है लेकिन आज में क्यारी करके नहीं जाना पसंद पूरगा मैं मंडे को देखना मंडे में अगर मार्केट पहले सेशन में अगर सस्टेम होता है तो जैसे मैं सर को सुने रहा था डेफिनेटली एक बड़ा तेजी देखने को मिलेगा तो 19,780 से लेके 19,830 एक लेबल होगा यहां पर आपको देखना पड़ेगा इस लेबल का अगर लेकाओ आ जाता है तो हम लोग 11,780 एक पचास परेंट के साथ निफ्टी में लांग करके चल सकते हैं लेकिन अभी के लिए तोड़ा से में लांग जाना पसंद नहीं करेंगा क्योंकि जो रीसेंट का जो ता अभ जो भी गाप या गाप डाउन होता है उसको पहले ध्यान में जरूर रखना पड़ेगा पर आधित्या जाते जाते एक बार आप से राय जाना चाहेंगे कौन से सेक्टर किसी को ध्यान में रखने चाहिए या कौन से सेक्टर जो है आगे लीड कर सकते हैं क्योंकि आज तो कैसे पोजिशनिंग की जाए क्या लाज कैप स्पेस में ही मौके दूंडे या मिट कैप स्पेस में जबरदस्जिस तरीके का अक्शन देख रहे हैं वहां पे कुछ नजर रखनी चाहिए और कुछ कोई सेक्टर जो कि आपके रडार पे हो बिलकुल श्रिष्टी जाए यह क्लोजिंग नोट के जबूग कहाना चाहूंगा कि मार्केट में थोड़ी वॉलिटिलिटी बढ़ रही है तो थोड़ा कॉशन बना के रखें मार्केट पाटिस्टिपेंस आँक बंद करके सरफ तेजी ना करें इस्पेशली आपके लाजर ब्रॉडर मार्केट में मिट यहाँ पर अगर आप अगर अगर आप यहां पर शानदार एक पूरा तेजी यहां पर आते रहे हैं तो fmcg मैं डेफ्रिटी मैं एक बैट करना चाहूंगा वर और सेक्टर पर सेक्टर की बात करते हैं तो ज़िए डाइगनोस्टिक स्पेस काफी टाइम से बहुत अच्छा लग रहा है अगर हम डाइगनोस्टिक की बात कर ले तो यहां पर डॉक्टर लाल पैट लाइब आता है यहां पर आपके बैंक्स डेफिनेटली यह दो सेक्टर ऐसे हैं जिन में तेजी आनी चाहिए और सेलेक्टिव रहेगा ऑटो में भी और बैंक्स में भी अगर हम आपके बात कर ले तो डेफिनेटली मारूती और टाटा मोटर्स अशोप लिलिद यह तीन स्टॉक्स टॉप बेट रहेंगे बैंक्स में बात कर लें तो यह जा है काफी किए सब्सक्राइब करणे रहेगा डाग्नोस्टिक्स, थर्ड रहेगा ओटो सिलेक्ट, ओटोस और सिलेक्ट बाइंग्स. रहेगा डाग्रुक रखने की कोशिश करते हैं, इस पूरे विश्व वर्ड इन्वेस्टर वीक को सेलिबूरेट करने की हमने कोशिश की, लेकिन उसके पहले आप दोनों ही एक्सपर्ट का बहुँ बहुत धन्यवाद आज समय देने के लिए, मुझे और सुष्टी को दीजे अजाज़त, ब्रेक में जाते जाते हैं आपको सुनवा देते हैं, एक एस बीसी मुच्छ फंड के सीओ के लाश कुलकर्नी के ये कुछ कॉमेंस Hi, I'm Kailash Kulkarni. I'm the CEO of HSBC Mutual Fund. This World Investor Week, embark on a journey of informed investing with HSBC Mutual Fund. Understand your investment goals and risk tolerance. Regularly review your portfolio statements and your fund performance with the help of a professional advisor. Diversify wisely to protect your investments from untoward events. Stay invested, a risk factor of market volatility. Be mindful of inflation and SSO return post-tax. Be an informed investor. Invest in mutual funds and take that first step towards your wealth creation journey. Mutual Fund investments are subject to market risks. Read old scheme-related documents carefully. तरी इन Luca ये प्योदोदे कर दो ये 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 झाल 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 यूब्यस के बड़े डाउंग्रेट से झाल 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 सब्सक्त प्रण कॉंकॉर और IRCTC, दोनों बहुत पसंद है, आप उनका बिजनस मॉडल देख रहो हो आज, यू कैनाट बट मेक मनी, बिजनस इस एक्सलेंट, भाव में थोड़ा सा उताव चलाव आ सकता है, बट वो ही मौका है, कॉंकॉर में रेक्स की कमी थी, वो आ जाएगी उतने व्याग और आप देख सकते हैं कि बंदे भारत के बाद कितना इसमें रोजांग आएगा, बिकार गर्मेंट इस वेरी कीन ओन दाट, तो आई थिंक ये दोनों शेर्स अंडर परफॉर्म की हैं, बट यहां से आउट परफॉर्म कर सकते हैं, इन में बहुत अची वैल्यू पिक है, इस टॉक्स में भसीन साब ने पसंद बता दी, भसीन साब नमस्कार, अभिशीक बोल रहा हूँ, सर रेलवे की बात हो रही है, ट्रेविल की बात हो रही है, तो एक सवाल जरा उसका जवाब दीजी आप, कहीं आपकी कल मॉर्निंग की फ्राइट एहमदाबाद की तो नहीं है, नहीं नहीं, मैं तो कल चंदीगर साथ सुबह सुबह आया हूँ, और मेरा जितना भी दिल करें एहमदाबाद जाने का बड़ा मुश्किल हो रहा है, ठग गया, और मेरे सोंबार से वर्तवी हैं नोडाते हैं, तो टीवी पर ही देखूँगा पीशेक आपके साथ, और साथ में जो लास्ट एक गंटे में रैली आई है, वो भी अच्छे बुल्स को थोड़ा सा होसला देगा के मंदे को मार्कित न्यू हाई की तरफ जाएगी, लिख लेना पंदरा ता सकेंड हाफ अक्टूबर में न्यू हाई आया ही आया, बिल्कुल, बहुत शुक्रिया बस साथ इस चर्शा के लिए और अपने शेयर बताने के लिए भी, जरा इस चर्शा को और आगे बढ़ा लिते हैं क्योंकि महौल पूरा का पूरा गर्म हो चुका है और अब से ठीक 24 घंटे बाद महा मुकाबला चल रहा होगा, कुछ हद तक मैच के शुरुवाती तजवीर न तो लेखेंगे घर पर ही टीवी स्क्रीन पर ही मैच के लिए तो आइटिंग और मार्केट भी नहीं है तो काफी मजा रहेगा, पूरा मैच इंज़ॉई करेंगे आज कल फैमिली के साथ ही हाँ, लोगों ने बहुत सारी अपने इंगेजमेंट्स जो पुराने थे न उसको बहुत पहले से टाल के रखे हैं, कि भाई उस दिन इंडिया पागिसान का मैच है, कुछ मत पूछना मैं बिजी हूँ, बिजी किसमें टीवी की सामने मैच देखने में, आशी जी आपने इ देखेंगे, बाहर देखेंगे, कैसे कर रहे हैं, कल घर पर ही देखेंगे, कल, I think I always prefer घर पर या किसी दोस्तों के साथ या आपके लिए, जा के देखना है, मेरे अदाबिक वाफी बहुत मुश्किल सा कराम होता है, प्लस, टेलेविजिन पर जो कवरे जाती है, मेरे साम से, टीवी के सामने बैठ के, मैं तो एक दम ही स्पोर्स एंथूस्ट हूँ, और मुझे क्रिकेट, फुटबॉल सब बहुत पसंद है, तो मेरा हमेशा स्पोर्स में घर पे रहता है, जा बात है, जा बात है, मेरे चामिले के साथ देखने के लिए, बड़े आएं, हमारे प्लान कुछ ऐसा ही है, और निश्चे तोर पर साथ में से साथ मुकाबले भारत ने जीते हैं, वर्ल्ड कप में, तो हमारा पलड़ा भारी नहीं, मतलब एक तरफा है, मुकाबला ही नहीं है, कल कई महा मुकाबले पर फोकस जरूर है, लेकिन अच्छ जीत के भी और पाकिस्तान के बराबर के मैच जीत के भी भारत पाकिस्तान से पॉइंट टेबल मुचे हैं, क्योंकि रन रिट भारत का ठीक है, आप देखें नेट रन रिट आपके स्केंट पर एक दश्मनों पांच पर हमारा है, पाकिस्तान का है 0.93, ये एक अच्छी ची नहीं ओपनिंग बैट्समेन का शाहिशा अफ्रीदी, हसन अली, ये उनकी जोड़ी है, स्पिन में दम नहीं इस बार पाकिस्तान के, स्पिन को लेकर कोई टेशन नहीं, यानि कि मिडल ओवर्स में अगर गती बढ़ाने की बात आए, तो हमारे बल्लेबाज उसको लेकर चि स्पाइजेट लेकर आएंके, देखेए, ये ट्रेवल टूर की बात हो रही है, स्पाइजेट इस बीच 20% के अपर सरकेट पर ये शेयर पहुच गया है, डिबी कमाल की टीजी मतलब, थुरते पहले जब खबर ने दी थी नहीं, वो बहुत इंपोर्टेंट है, जो हमारे र स्पाइज गंगवाल आ सकते हैं, और इशेयर में को ध्यान अस्था में 13-14% था, राजेश जी ने भी ये बात रखी थी, कि अगर आज की क्लोजिंग बहुत इंपोर्टेंट है, देखेए, इस से आगे बढ़ नी पाएगा, स्पाइजेट, अलोड़ी बी एस सी पे लिस् पाइज गंगवाल, मैं जितना समझ पारा हूं सिस्टम में, और मेरे पास भी खबर आई, तो हमें लगा कि हाँ, ये खबर बहुत इंपोर्टेंट है, और अभी सर्केट के तरफ बढ़ा है, और अच्छी चीजे के स्पाइश जीट, क्योंकि कुछ रेक्लोटरी दिकते भ आठ नो परसंट के असपास के कंपनी जोई करती थी, वो घट के चार साड़े चार परसंट के असपास का आगया है, तो निश्ची तोर पर ये कंपनी के राहत की खबर तो आई, और जो लोग अपने आपको फैसा हों मैसूस कर रहे थे, निश्ची तोर पर शायद वो भी अब यहां से निकलने के बारे में विचार कर सकते हैं, बीस परसंट का असर, एटी नो सवदेश नहीं सबसे पहले आपको ये जानकारी, ये खबर, एक्स्लूसी खबर दी, और उसके बाद हम शेयर में, एक्शन को बढ़तावा देख रहे हैं, चोवालीस रुपे का भाव हो गया, आज के आज करीब आठ रुपे के अगरा बात रहें, आठ रुपे ये शेयर चल चुका है, बीस परसंट के अपर सर्केट पर जाके, अब ये लॉक हो गया है, एक सर्केट की जब बात चली रिया, इतिना सुदेश के खबर पे, तो एक आपको और शेयर में बता द नाम का एक लैप्टॉप्स लेके आ रहा है, उसका बड़ा असर होगा, आज इस पर सर्केट लगा, इसके लगए स्पाइस जट पे भी जोरदार एक ख़बर आने के बाद सर्केट लगता हो दिखा, इन दोनों ही शेयर पे एक काम करते हैं, मितेश जी से उनका टेक ले ले इसके बाद सर्केट के इसाब सर्केट के उपर ब्रेकाउट आया था, तो अभी यह बहुत बॉलिक चल चुका है, तो अगर किसी के पास है, तो हमारा इंदिरेट जान रहे है, इसमें आप टॉपित बूप करते हैं, और जहां तक स्पाइस जट की बात, बेसिकली यह पफ़ए है, कि जब हारी भल्पी बाद चुका नगती है, तो मुझे अगर आज की जो क्रोसिंगे उसके उनतर आता है तो आप कमुटरबल टेकिंग दा ल्हं को बाएफिकल करता है, तो वहां में मन्दे को बाद करता है, और एसके अथिकले को बाद दॉपित अपित, जो उपर में target खुछता है तो around 50डियट से 50 थाइय उपीस का measurement system of matter खुल रहा है तो alarm bying देखना बहुत ज़री है और आज के मिनले भी till in this time, इतनी mark होगी तो भी देखना ज़री है निकी बहुती strong आपने बहुत, इस ही करुद देख से बता कि इसके उनपर अगर 3-3, 15 के बीच में अगर रिटाएं, तो अगर भी तो अगर तो अगर तो अगर तो अगर पहली करेंगी 50-50 थाइटे श्क्राइटर था तो अगर तो अगर थोड़े पहले 15% पर था यह बहुत तेजी हुई है, इसमें निउस का इंपाग दिख लेकर, ले इसके उपर हम तो अगर अगर आप नहीं देखोंगे तो चार से पाट परसं का देवों स्टॉक्स में था तो आज यह सवाब परसं की जिरावट है, तो इसमें खरीजारी तरिक्ची हबारे इस साथ से यह पूरा जो सक्तर है, वो रीटीं के कदाय के उपर है, और यह है को हमारा जहां से घर्ट्राओ के तरिक्ट के इस से शुदुर्ण परफर्ड़न के लिए थी कहीं हारे जहां के तॉपर आज़ ने के लिए नीक्ली इसते चाटिगरी के तीन स्टॉक्स बता रहा है, एड़ वेल्डिंग, ह्टीजी और ग्रिफाइट्ट्स के लिए लेक एक बार क्योंकि we are going into the weekend और अगले हफ़ते प्लस इस weekend पे कौन से important results है कौन से बड़े events है जो global level पर भी आपको देखने हैं सब कुछ विमाक्षी ने कबाल किया एक बार आगी उनसे समझते हैं विमाक्षी बताएं कहां कहां ध्यान रखना है आपका प्लान तो बना हुआ है लेकिन अब markets में investors, participants वो क्या कौन-कौन से events को track करें यह भी बताएं चिबलकुल शुरुआत करते हम कुछ important economic cues के साथ तो हमारी नजर होगी domestic front पर wholesale prices data पर जो October 16 को आएगा इसके अलावा US bazar के अगर हम बात करें तो industrial production data और initial jobless games भी expected है European markets की बात करें तो Eurozone और UK की तरफ से CPI डेटा जरूर आएगा और closer to home, China की अगर हम बात करें तो GDP और industrial production data भी expected है चाइना की तरफ से मुझान अगर हम earnings की बात करें तो HDFC bank के नतीज़े आएएंगे नेसले, HUL, ITC और JSW Steel तो definitely यह साथे counters focus में रहेंगे इसके अलावा एक एहम counter, GEO Financial Services जो हाली में de-merge होके list हुआ है, इसके भी नतीज़े October 16 को आएएंगे और definitely यह भी हमारे data पर रहेगा corporate action कि अगर हम बात करें अगले हफ़ते काफी स्कारा action हो रहा है in fact, अगर हम देखे उतकर्ष Small Finance Bank EMS, Tracks and Technologies RR Kabber, Sumi Hotels और Zalwell जैसे counters पर नज़र रखेगा क्योंकि इन सारे counters का जो locking period है, कुछ equity shares के लिए यह खुलने जा रहा है तो definitely यह stocks हमारे data पर रहेंगे इसके अलावा, board meeting के रहास से Maruti Suzuki पर भी focus करेगा क्योंकि यहाँ पर board meeting होने जारी है वो issuance equity shares के company के SMC को preferential basis पर consider करने वाले है Titan की भी board की बैटक होने जारी है NCD issuance को लेकर इसके अलावा, आखर में हम focus करेंगे India vs Pakistan का World Cup 2023 में जो match होने जा रहा है October 14 को इस पर यह match पूरा ही देश देखेगा काफी उत्साह से और definitely हमारी नसर भी यहाँ पर रहेगी तो आज लिए थे सारे important events और triggers जो आपके डेडार पर होने चाहिए अगले हफ़ती की trading session के लिए ठीक है, बहुत-बहुत शुक्रिया आप हम आखरी सारे events बताने के लिए और बड़े numbers जो जो जिन पर धान भी रखना उसमें Bajajz Finance के भी अगले अफ़ते number आएंगे और आज आप देखें भी तो Bajajz Twins Banks पर Finance से आई है support Heavyweights में Bajajz Twins से भी एक support आया एक बार quickly In fact, Finance Countess में Bajajz Finance पर कोई special report आपकी है मितिश कि क्या targets आप देख रहे हैं targets तो किया बड़ी-बड़ी booking forms के ऊपर के है 10,000 के सारे 10,000 के तक के targets की है Exactly तो तो इसमें बेरे टिंग हो चको है और I think बहुत ही strong अपर आएगा अबर अभी target जो है तो सारे नहीं है से 10,000 के region में है तो definitely यहां से comparative जासे है ठीक है चले बाजार बंद होने में करीब परीबो 6-7 मिनिट के आजपास के समय रह गया और फटाफट यह जान लेते हैं कि अगर आपको सोमवार के लिए कोई trade लेकी जाने है तो वो कौन से share में मौकी बढ़ रहे है हाला कि वाजार फिर से हम देख रहे हैं कि 1900 तक जाने के बाद फिर से फिसल रहे है 50-60 थंक नीचे निफ्टी है निफ्टी बैंक के बात करें तो साड़े 300 अंखों की आस-पास की गरावट वहां पर है यानि कि निफ्टी के मुकाबले करें प्रतिशत में बात करें तो डबल से भी जाद आँ राजिस जी आपके नजर कहां पर है BTST ट्रेड्स आपके क्या होंगी या फिर STBT जो भी आपको सही लगे बताईए इस तरह के से स्टाप के आज क्लोजिंग वीकली क्लोजिंग आ रही है तो हमें लगता है कि यहां पर फॉल अप बाइंग एक्शन नेक्स वीक में आते वह दिखेगे और नेक्स आइट इसके 1640-1660 की तरफ भी आते वह दिख सकते है करीब होगा 1560 के आसपास हमें लगता है यहां पर जो दूसरे स्टाप करने के पसंद आ रहे हैं उसमें जो यहां पर देखना अच्छी फडिलाजर स्पेस से करते हैं यहां पर हमें लगता है कि पांसो पचास के उपर जैसे ही इस्टाप आपस तेजी ट्रेवल करेगा तो इसमें लेक्स टार्गेट पांसो पिछोग तरफ पांसो असी की तरफ आते वह दिख सकते है इस्टाप लोस जो रखना होगा वो कई गोगा 538 के आस पास जो अब मेरा दूसरा जो पिक रहेगा फर बीकेस्ट वो है कॉंकोर में कॉंकोर में मेरे ख्यास से अच्छा ब्रेक आउट आ रहा है बीटेस्ट के लिए अच्छा लग रहा है 713 का भी CMP चल रहा है अब इससी लेवल से बाई कर सकते हैं 695 पांस टॉक्स लगाए 740 का उसका पहला टार्गेट रहेगा दूसरा टार्गेट रहेगा 748 748 रुपे के लक्ष कॉंकोर में रेल्वे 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 रेलेटेड तबाम स्टॉक्स को आज हम चलते भी देख रहे हैं नितेश जी आप क्या बीटेश ची करेंगे सिर्फ दूसरा है भारती अर्ट है बहुत वंदी अधी के बाद सस्टेनेबल अप्पूर भारती अर्ट में है 945-980 के स्टॉक्लोफ से भारती को लेगा है 940 के स्टॉक्लोफ से लेगा है BTSP का कहला टार्ट अगेट अगेगा 970 रोसा टाइट अगेगा 980 का ठीक है तो हम क्लोजिंग के तरफ बढ़ रहे हैं यह आज शुकरदार की क्लोजिंगा दो दिन के गैप के बाद मार्केट में वापिस काम होगा और इस बिच अर्निंग का फ्लो भी बढ़ जायाएगा अभी तक आपने दो बड़ाई नंबर्स देख लिए टी सीएस और इंफोसिस टिपिकली उसने मार्केट के हल्प तो नहीं की लेकिन मार्केट को बहुत बड़ा डैमेज भी नहीं पहुँचाया एक्सपेट करते हैं कि अर्निंग सीजन मार्केट के फेवर का होगा इसलिए सोंबार से आप अर्निंग वाले फ्लेवर के साथ ज इंच कंदर क्लोस करके जा रहे हैं अड्वांस टिकलाइन खराब नहीं है वालिटिट इंडेक्स ठीक है और ग्लोबल मार्केट में भी बने इसरेल और हमास की वीच में जो दिक्क्त चल रही हुए का लग मामला है लेकिन इस जियो प्लेटिकल इटेंशन को भूल के मार्क अपने रिदम में चल रहा है आज आपने सुभे देखा होगा कि अड्वांस टिकलाइन में थोड़ा प्रब्लम थी क्योंकि ग्याप डाउन वे थे लेकिन दिन के मुमेंट आते आते तक अड्वांस टिकलाइन में भी नंबर्स में आपको सुधार दिखा हजार शेयर लास पॉइंट का नुक्सान हो लेकिन फिर भी ये शेयर काम्याब हो है बढ़त के साथ बंदोने में एक दोशीज और है मार्केट के बास जो लीडर्शिप की क्राइसीज है वह थोड़ी थोड़ी करके उसको खतम करने की कोशिश की जा रही है बैंक रिफ्टी के पास मार्केट के अंदर आई है यह जो चर्निंग हो रहे हैं मार्केट के अंदर ही बहुत काम किया थोड़े पहले आशो थी इनने पर भी खबर आई कि उनको 1666 नए बस इसका और भी मिला है तो यह जो कॉंबिनेशन है काफी बैतर है एक और चीज और मार्केटिंग वाली कंप अच्छन वाले शेयर्स में से टाटा कंजूमर्स आज जो कॉल दी थी सुरी ने तो वह बेस्ट कॉल्स में से एक है डेर से दो परसेंट उपर जाके बंद हुए और इसका ब्रेक आउट भी है आप इस पर विध्यार नखेगा कुल मिलाके मार्केट की आज की क्लोजिंग है नंबर्स के लिहाद से ठीक है पार्टिसिपेशन के लिहाद से ठीक है थोड़ा से वह सुभार चाहिए हमको एफाइस का चाहिए पिछले तीन देन से एफाइस की होल्डिंग बड़ी तो है 28% लांग हो गए हैं लेकिन अभी भी थोड़ा और दम चाहिए कम से कम 40-42% हो कि आते हैं खबर भी हैं ऑप्शन्स भी हैं सब कुछ रहता है स्वारी बहुत शुक्रिया आज आपका कार्कम में जूनने के लिए मितेशी थैंक यूवरी मुच आज अपने समय दिया राजिस सर्थ थैंक यूवरी मुच समय देने के लिए मैच इंजॉय कीजिए आप और यूवरी मुच आपका का यूवरी मुच नहाई देने के लिए मैच आपका कार्कम में जूभ में लिए मुच आपका का युवरी दिया वहाँ है। झाल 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 झाल